Hello students, welcome to my YouTube channel Mind Maps by Aakash. तो आज हमारी सेकंड क्लास है indian geography course के लिए। कल मैंने आपको पूरी स्ट्रैटेजी बता दी थी कि कैसे मेरा जो कोर्स है, जो स्ट्रैटेजी है, ये this is happening first time on YouTube. और आपकी जो आदत है Geography को, अ, पढ़ने की, उसको प्रिपेयर करने की, वो आदत आपको बेटर करने के लिए मैंने कुछ स्ट्रैटेजी दी थी कल कि आप अपनी Geography को कॉम्प्रहेंसिव तरीके से ख़त्म कर पाओ। बिकॉज यूपीएससी में मैं बता देता हूँ, बाकी एग्जाम्स का जो होते हैं, एसएससी के एग्जाम्स है, वहाँ पे बहुत फैक्चुअल चीज़ें होती हैं और आपको वहाँ पे पता है तो पता है, नहीं पता है तो कुछ नहीं हो सकता। लेकिन यूपीएससी के एग्जाम्स जो होते हैं ना, they completely depend on concepts. कुछ क्वेश्चंस कॉमन सेंस से होते हैं और कुछ क्वेश्चंस कंसेप्चुअल होते हैं। जो फैक्चुअल होते हैं वो आपके लिए हैं ही नहीं बेसिकली। कुछ स्टूडेंट्स मुझे बोलते हैं सर Geography के लिए NCERTs करने के अलावा और क्या करना है, तो मैं उन्हें ये बोलता हूँ कि क्या NCERT डूएबल क्वेश्चंस जो Geography के होते हैं, क्या वो NCERT से बाहर कभी आए हैं? नहीं आए कभी भी। डायरेक्ट लाइन स्टेटमेंट्स होती हैं, चाहे यूपीएससी का कोई भी एग्जाम हो। और दूसरा फैक्ट आपको समझने की ज़रूरत है कि अगर आप 500 पेज नए किसी Geography के भी पढ़ जाओगे ना, तो 99% चांसेस हैं कि जब वो क्वेश्चन आएगा Geography का NCERTs के बाहर से, आप तब भी नहीं कर पाओगे। बेशक आप 500 पेजेस के नोट्स और किसी बुक से पढ़ लो, कितनी भी बुक्स कंप्लीट कर लो, जो क्वेश्चन नहीं होना होगा ना और NCERT से बाहर होगा, 99% चांस है आप वो नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो डूएबल है ही नहीं। वो आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए दिया है या नेगेटिव मार्किंग के लिए दिया है। सो इट्स बेटर कि जो एग्जामिनर पूछ रहा है हम उसी दायरे में रहें and we should not cross our limits. मतलब ज़बरदस्ती के आप इरफान हबीब पढ़ने लगेंगे Geography के लिए, फिर आप बोलेंगे सर और बड़ी बड़ी कोई बुक्स हैं। अरे आपको देखो, जनरल स्टडीज़ का मतलब क्या होता है? जनरल स्टडीज़ का मतलब होता है कि कोई ऐसी स्टडी करना जो जनरली आपको पता हो, ठीक है, जनरल नॉलेज लेना उस चीज़ की, इसलिए उसका नाम जनरल स्टडीज़ है। It is not specific studies, it is not master studies. आपको पीएचडी नहीं करनी है किसी Geography में या किसी में मास्टर्स वगैरह नहीं करनी है। आपको ये कॉलेज लेवल के लिए नहीं पढ़ना है। You need to understand this. वो आपको कॉलेज लेवल के लिए पढ़ने के लिए नहीं बोल रहे हैं कि आप कॉलेज में बताओ। ऐसा होता अगर तो फिर वो बोलते कि उन्हीं स्टूडेंट्स को आना चाहिए जो Geography, हिस्ट्री, इकोनॉमी ये सब पढ़ते हैं एक साथ कॉलेज में। ऐसा तो कोई कोर्स नहीं होता ना। तो समझने की ज़रूरत है, 100 क्वेश्चंस अगर हैं तो 100 तो करने हैं नहीं। 100 करके आओगे नेगेटिव मार्किंग से ही बाहर हो जाओगे। This is the truth, this is the reality of UPSC exams. 1/3 negative marking होती है, आप बाहर हो जाओगे। क्वेश्चंस होते हैं डूएबल 60%, उसके बाद मतलब 60% भी शायद मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, लेकिन मैं एक, अ, बेनिफिट ऑफ डाउट दे रहा हूँ कि चलो 60% है। 10% जो होंगे वो, अ, कॉन्सेप्ट से जाएंगे, और आ, उतने ही क्या जाएंगे कॉमन सेंस से। तो बेसिकली क्या सीन है ना कि क्वेश्चन सारे नहीं करने हैं। जब इस सोच के साथ आप पढ़ाई शुरू करोगे तो आपको पता है कि यूपीएससी की फेवरेट जो बुक्स होती हैं वो NCERTs हैं। डायरेक्ट लाइन से स्टेटमेंट्स आती हैं सर एग्जाम में, डायरेक्ट स्टेटमेंट्स। मैंने आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स का जब एनालिसिस कराया इस चैनल पे, मैंने दिखाया तक हुआ है। मैंने चैप्टर तो क्या आ, उसमें बुक के साथ साथ कौन सी क्लास से है, कौन सा चैप्टर है, और इवन पेज नंबर भी मैंने बताया कहाँ से लिया गया है। तो जो डुएबल क्वेश्चन है उस पर फोकस करो ना यार, ज़्यादा मैक्सिमम तरीके से रिवाइज करो। प्रॉब्लम आपको क्या है कि आप पढ़ जाओगे यहाँ से, रिवीजन करोगे दो बार, ठीक है, और वहां पे जाके क्वेश्चन आता भी होगा जो NCERT से है, फिर आप बोलोगे बड़ा ही मुश्किल क्वेश्चन था। कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं था, डायरेक्टली NCERT से क्वेश्चंस होते हैं। आपकी रिवीजन अच्छी नहीं है इसलिए आप डॉट्स को कनेक्ट नहीं कर पाते। वो दो पॉइंट्स को जोड़कर आपको बताते हैं कि आपको इसका आंसर क्या होना चाहिए, तो वो कनेक्ट करोगे डॉट्स, वो तभी कर पाओगे जब आपको रिवीजन आती है। रिवीजन करो भाई, मतलब आप आप साइकिल पे स्टंट्स तब तक नहीं कर सकते जब आपको बेसिक साइकिल नहीं चलानी आती हो। तो आप कॉन्सेप्ट्स के साथ तभी कनेक्शन उनका निकाल सकते हैं जब आप बेसिक्स अपने कंप्लीट करें, उसकी रिवीजन करें, अच्छे तरीके से पढ़ें उसे, ठीक है। तो इसीलिए NCERT का कोर्स ज़रूरी है। और जो स्ट्रैटेजी मैंने कल फर्स्ट क्लास में बताई थी आप वो जानते हैं। हम लोग क्लास वाइज नहीं जाएंगे क्योंकि उससे क्या होता है कि आप सिक्स क्लास ख़त्म करने के बाद जब सेवन्थ पे जाते हैं तो आधी चीज़ें भूल जाते हैं जो सिक्स्थ में पढ़ी थी आपने। हम क्या करेंगे, हम एक टॉपिक उठाएंगे, जैसे आ, कल हमने उठाया था earth in our solar system, और वो टॉपिक से रिलेटेड सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास में जितने भी चैप्टर्स थे हमने एक ही फ्लो में किए ताकि पूरे टॉपिक का रोड मैप आप बना सको और डॉट्स को कनेक्ट कर सको। वैसे ही आज मोशंस ऑफ अर्थ के लिए और इंटीरियर ऑफ अर्थ के लिए, इनके लिए हम क्लास लेंगे, जिसमें क्या होगा कि बेसिकली हम अंदर से समझेंगे उसे कि सिक्स टू ट्वेल्थ में क्या क्या टॉपिक्स हैं जो हमें पढ़ने चाहिए, जो हमें करने हैं, ठीक है, और एक साथ ही पूरे टॉपिक का फ्लो बनता रहे और हमें समझ आए बेहतर तरीके से, क्योंकि एग्जाम निकालना है, पीएचडी नहीं करनी है। We need to understand this, ठीक है। So let's start with the class. As you know that the earth has two types of motions, आपको मैंने कल बताया था, एक होता है रोटेशन, अपनी ही एक्सिस पे घूमना, और दूसरा होता है रेवोल्यूशन, जो सन के आसपास घूमना, ठीक है, फिक्स्ड पाथ या ऑर्बिट में घूमना। The axis of Earth, which is an imaginary line, makes an angle of 66.5 degree with its orbital plane. तो जिस ऑर्बिट पे है वो, उस प्लेन से अगर आप नापेंगे तो 66.5 डिग्री वो थोड़ा सा घूमा हुआ है। तो एक क्वेश्चन किसी ने मुझसे पूछा हुआ था, sir why only 23 degree latitude is taken जब भी जोन्स को डिवाइड करते हैं, and why only 66.5, ये अर्थ की एक्सिस की uh, जो टिल्ट है उसकी वजह से है, लेकिन ये क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता नहीं है, ठीक है। The plane formed by the orbit is known as the orbital plane, ठीक है। ये आपका अर्थ है, मान लीजिए ये जैसे आ, सोचिए ये आपका आ, अर्थ है, ठीक है। अब ये जब अर्थ है बेसिकली तो one second let me make another one, ठीक है। और मान लीजिए ये इस ऑर्बिट में घूम रहा है, ठीक है। I think you will not be able to understand this it this way, ठीक है। मान लीजिए इस ऑर्बिट में घूमने वाला है, ठीक है। ये इधर से जाएगा और इधर से आएगा, इसकी लाइंस में थोड़ी चेंज कर देता हूँ, ठीक है, ऐसे है, ठीक है। तो ये जिस ऑर्बिट में यूँ करके घूम रहा है वो क्या है, वो ऑर्बिट है आपका, और उसके हिसाब से ये ऑर्बिटल प्लेन हो गया आपका, तो ठीक है, उसके हिसाब से डिविएटेड है, थोड़ा सा टिल्ट है बेसिकली अर्थ, और इस टिल्ट की वजह से ही बहुत सारी चीज़ें होती हैं हमारी अर्थ के साथ जो आज हो रही हैं। वो किसकी वजह से है? वो उस टिल्ट की वजह से है। तो जितनी भी चीज़ें हम देखेंगे इस मोशंस ऑफ अर्थ में, हम यही पढ़ेंगे बेसिकली। अर्थ जो है वो लाइट कहाँ से लेता है? सन से, और उसकी स्फेरिकल शेप होने की वजह से only half of it gets light from sun at a time. क्योंकि वो स्फेरिकल है इसलिए हाफ अर्थ के ऊपर अंधेरा होता है और हाफ अर्थ के ऊपर रोशनी होती है। ये स्टेटमेंट सीधा एग्जामिनर पूछ लेगा, वाई मतलब half of the earth doesn't get sunlight at a time, at a point of time, and the other one is glowing. तो वो इसलिए है क्योंकि वो स्फेरिकल शेप है। जो सन को एक्सपीरियंस वो फेस कर रहा होता है वहाँ दिन होता है और दूसरी तरफ रात होती है। जो सर्कल होता है जो डिवाइड करता है नाइट को और डे के पूरा, वो क्योंकि हाफ में बढ़ जाता है ना पूरा, तो बेसिकली हेमिस्फीयर मान लीजिए, तो उसको क्या बोलते हैं? सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन, ठीक है। This circle does not coincide with the axis as you see in figure 3.2, ठीक है। तो ये जो एक्सिस है बेसिकली इससे कोइंसाइड करने का कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि आपका जो बेसिकली ये है ना, ये आ, सीधा है ये सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन, यहाँ से सनरेज आ रही है, लेकिन आपका जो टिल्ट है ना अर्थ का वो थोड़ा सा टेढ़ा है, ठीक है। टिल्ट जो है वो थोड़ा सा टेढ़ा है। ये रहा आपको, ये मिल गया आपको जवाब क्यों 23 एंड हाफ डिग्री और 66 एंड हाफ डिग्री, क्योंकि अगर इधर से देखेंगे इससे तो एक्सेस कितनी है 23 एंड हाफ डिग्री, और अगर आप इस तरफ से देखेंगे तो आपका क्या बनेगा, the plane of the earth's orbit, ये वाला है जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। उसके हिसाब से ये 66 एंड हाफ डिग्री है। इसीलिए ये दोनों चीज़ें आपकी किस वजह से हैं, क्योंकि इंक्लाइंड है आपका, ठीक है। अर्थ, अर्थ को 24 आवर्स लगते हैं अपनी ही जगह पर रोटेट करने के लिए, और एक रोटेशन का जो पीरियड होता है जो 24 घंटे हैं उसको बोलते हैं अर्थ डे। यही होता है daily motion of the earth. लेकिन ईयरली मोशन होता है उसको रेवोल्यूशन बोलते हैं। क्या होता अगर अर्थ रोटेट नहीं कर रहा होता तो एक पोर्शन ऑफ अर्थ हमेशा सन को फेस कर रहा होता, पूरा टाइम वहां दिन होता, और कंटिन्यूअस वार्मथ जो है आती रहती, और जो हमारी रात होने की वजह से जो वार्मथ छोड़ के जाती है अर्थ को, इंसोलेशन और वो सब देखा है ना हमने, अभी पढ़ेंगे ज्योग्राफी में भी हम, लेकिन वो यहाँ से कॉन्सेप्ट आता है बेसिकली कि अगर लगातार ये आ रहा होता तो हीट वापस कैसे जाती। तो वो हम अर्थ जो है जैसे ही शाम हो जाती है, अंधेरा चला जाता है, तो रात में वो हीट जो इंसोलेशन होती है, जो दिन भर आती है हीट, उसको धीरे धीरे रेडिएट करता है बाहर की तरफ, इसलिए वो अपना टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। अदरवाइज अगर रोटेट ही ना कर रहा होता तो कॉन्टिन्यूस वार्मथ आती रीजन के अंदर और शायद चीज़ें बहुत बदली हुई होती। The other half would remain in darkness, ठीक है, दूसरा जो हिस्सा होता जहाँ पे पड़ती ही नहीं धूप कभी, वहाँ पे क्या होता कि वो हमेशा डार्कनेस में होता। Life would not have been possible in such extreme conditions. In extreme conditions में life would not have been possible, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है बेसिकली, यहाँ पे एक क्वेश्चन ये आता है कि what would happen if the earth did not rotate. इसका मतलब अगर अर्थ के पास, दैट मीन्स अर्थ के पास ऑप्शन था रोटेट ना करने का भी, तो यूपीएससी इस पूरे पैराग्राफ से क्वेश्चन उठा सकती है कि क्या ज़रूरी है कि कोई प्लैनेट अगर रेवोल्यूशन कर रहा है अपना किसी स्टार के अराउंड तो वो रोटेट भी करे, क्या वो ज़रूरी है? इस पैराग्राफ से ये जो चीज़ है वो नलीफाई हो जाती है, क्योंकि इन्होंने जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर अगर ये दिया होता कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो रोटेट ना करे, उन्होंने रीजंस दिए कि रोटेट नहीं कर रहा तो उससे क्या-क्या हो सकता था। उन्होंने ये नहीं बोला कि ऐसा नहीं हो सकता भाई कि सन के आसपास आप रेवोल्यूशन कर रहे हो तो रोटेट ही ना करो, रोटेट तो करोगे ही करोगे आप। तो यूपीएससी क्या है, ऐसी जगहों से क्वेश्चंस पूछना पसंद करता है। The second motion of the earth around the sun in its orbit is called revolution, ये हमने देखा। और 365 एंड अ क्वार्टर डेज जो हैं वो लगते हैं one year to revolve around the sun, ठीक है। और जो सिक्स आवर्स हैं उसको हम कन्वीनियंस के लिए इग्नोर करते हैं। उसके बाद जब ये एड अप होता है तो हर चौथे साल लीप ईयर होता है, तो एक दिन हमें एक्स्ट्रा मिलता है बेसिकली। ये है पूरा स्ट्रक्चर किस तरीके से सन के आसपास घूमता है, ठीक है। ये रेवोल्यूशन हो रही है, ठीक है। शुरू करते हैं जनवरी से, ठीक है, मतलब स्टार्टिंग वाले ईयर से शुरू करते सबसे पहले क्या आता है, ये रहा आपका स्प्रिंग, ठीक है, इसको बोलते हैं इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स का मतलब सन जो है वो डायरेक्टली इक्वेटर के ऊपर फेस कर रहा है, ठीक है, डायरेक्टली ऑन द इक्वेटर। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च और ट्वेंटी थर्ड सितंबर में क्या होगा, इक्विनॉक्स होते हैं, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च, ट्वेंटी थर्ड सितंबर, जब सन जो है डायरेक्टली किस पे है, इक्वेटर पे। लेकिन दो वक्त ऐसे आते हैं जो मैंने बताया था जब वो एक टाइम पे एक्सटेंट उसका कहाँ तक जाता है, twenty three and half degree north which is the latitude of Tropic of Cancer, और वहीं पे नीचे की तरफ साउथ का एक्सटेंट उसका कितना होता है, twenty three and half degree south latitude of Tropic of Capricorn. तो जब वो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर के सबसे ऊपर एक्सटेंट पे, मतलब 23 and half degree Tropic of Cancer पे जाता है, तो समर होती है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में और 21 जून के टाइम पे ऐसा होता है। इस दिन क्या होगा? लॉन्गेस्ट डे होगा, longest day, equal day and equal night. Equinox का मतलब यही है, इक्वल नाइट, ठीक है। यहाँ पे भी सेम ये वाला, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा? शॉर्टेस्ट डे। और ये कब होगा शॉर्टेस्ट डे? 22 दिसंबर, क्योंकि यहाँ पे विंटर होगी नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में और सदर्न हेमिस्फेयर में होगी समर, क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तक एक्सटेंट जाता है इस वक्त पे किसका? आपके सन की मूवमेंट का, ठीक है। तो ये मूवमेंट जो कल मैंने बताई थी, आई होप आपको याद हो। Six hours saved every day are added to make another day, जो 24 आवर्स बन जाते हैं, ठीक है। ये this surplus day is added to the month of February. Thus every fourth year February is of 29 days instead of 28 days, ठीक है। Such a year with 366 days is leap year, ये आपको पता है। फिगर से यहाँ पे आपको समझ आ रहा होगा कि बिल्कुल सर्कल में नहीं घूम रही है, वो एक्चुअली एक अलग तरीके के ऑर्बिट में आसपास रेवोल्यूशन कर रहा है अर्थ, जिस ऑर्बिट का नाम है एलिप्टिकल ऑर्बिट। कौन सा ऑर्बिट है? एलिप्टिकल ऑर्बिट, ठीक है, नाम याद रखिएगा। Notice that throughout its orbit the earth is inclined in the same direction. अब आप देखिए इंक्लिनेशन देखिए एक्सिस के हिसाब से, यहाँ पे भी इतना है, यहाँ पे भी इतना है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। तो क्या होगा कि पूरा टाइम जब अपने ऑर्बिट में होगा तो अर्थ जो इंक्लिनेशन होगा अर्थ का वो हमेशा सेम सेम डायरेक्शन में ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, हमने सारा वो देख लिया, ठीक है। यहाँ पे हमने पढ़ लिया है कि किस तरफ से इंक्लाइंड होता है, कहाँ पे होता है, और ये सब चीज़ें ही हमने देख ली हैं। जहाँ पे रातें जो हैं लंबी होती हैं डेज से ज़्यादा, तो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में तो वो क्या मतलब वहाँ पे आ, क्या हो रहा होगा, summer solstice which is twenty first June, और ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर पे हो रहा होगा विंटर सॉल्स्टिस, ठीक है। It is not solstice, it is solstice, ठीक है। ये हमने पूरा देख लिया है, हमने पूरा पढ़ लिया है, मैंने पूरा आपको समझा दिया है। अगर आपको फिर भी लगता है कि नहीं सर आप नहीं नहीं समझाया होगा, आप बेशक पढ़ के देख लीजिएगा। मुझे, मैंने NCERTs इतनी बार पढ़ी हैं और मैंने NCERTs कम से कम 20 से 25 बार अपनी प्रिपरेशन के दौरान पढ़ी थी। I know in and out NCERTs के अंदर क्या है, ठीक है। And this is this became the reason कि when I went to the first attempt in 2018, so I cleared the prelims. In the second attempt I was in the interview.
And in the third attempt also I was in the interview, but uh, actually I was serving in the other government office as well. So uh, मतलब जो लोग ये स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर जॉब uh, के साथ कैसे पढ़ सकते हैं वो सब है। Even I was appointed as an officer in 2017 last, और 2018 में मेरी पोस्टिंग uh, शुरू हुई थी। And the fact of matter is कि मेरे को वापस आने के बाद छः घंटे सात घंटे ही मिलते थे, uh, और मैं पूरा टाइम जो है आते वक्त uh, आके, एंड सही बात है इंस्पिरेशन और मोटिवेशन होना बहुत ज़रूरी है। I was always a motivated person, I am always very energetic, I don't feel lethargic at all. मुझे ऐसा नहीं लगता कि मुझे थोड़ा सा थकान हो रही है, वो सब हो रही है। तो ऑफिस से आने के बाद, इतना काम करने के बाद, I used to come back home, I used to study. छः सात घंटे मिलते थे, लेकिन मुझे स्ट्रैटेजी समझ आ रही थी क्या है। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में प्रीलिम्स इसलिए निकल पाया क्योंकि मुझे समझ आ रही थी कि NCERTs बहुत इंपॉर्टेंट है, and I stick to NCERTs only. Second attempt में प्रीलिम्स मेरा आसानी से निकल गया and I went directly to interview panel. उसके बाद थर्ड में भी सीधा इंटरव्यू में जाने के बाद फिर उसके बाद I realise some things and then I did not continue and I am continuing my job right now. मैं अपनी जॉब करता हूँ, I am very happy in that and everything is happening the way I wanted it to be. I am serving the nation, ठीक है, इस तरीके से नहीं तो उस तरीके से मैं अलग तरीके से नेशन को सर्व करता हूँ। कुछ लोग अलग नेशन तरीके से नेशन को सर्व करते हैं। At the end of the day आपको नेशन को सर्व करना है, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एंड कुछ फाइनेंशियल रीजंस की वजह से भी आई कुड नॉट कंटिन्यू. सारा जो पैसा था वो सैलरी थी वो किसी और कामों में जा रही थी। So that's a different thing all together. But the thing is के uh, मतलब पढ़ाई हो सकती है, और मैंने NCERTs वगैरह बड़े आराम से पढ़ी है। और ऐसा ऐसा वक्त भी आएगा आपके पास जब आपके पास इंटरव्यू के मॉक इंटरव्यूज़ लेने के पैसे नहीं होंगे, जो कि मेरे साथ प्रॉब्लम थी ना सेकंड अटेम्प्ट में ना थर्ड अटेम्प्ट में, मेरे पास मॉक इंटरव्यूज़ के ही पैसे नहीं थे basically. So this is what happens when you are a student, और स्टूडेंट लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, बट मेरा प्लान था नेशन को सर्व करना and I am serving my nation and I feel very happy about it. That's the end line, that's the bottom line, ठीक है। तो इसीलिए प्रीलिम्स को क्लियर करने के लिए मैं सिविल सर्विसेज तक की बात कर रहा हूं, आप डिफेंस एग्जाम तो छोड़ दीजिए, सिविल सर्विसेज की बात कर रहा हूं मैं। भैया ऐसा है, सीधी सी बात ऐसी है, NCERTs के बिना आप सिविल सर्विसेज क्रैक नहीं कर सकते। थर्ड पार्टी के पाँच हज़ार के नोट्स ले लो, दस हज़ार के नोट्स ले लो, मैं यहीं बैठा हूं आपके सामने। आपको जब भी ऐसा हो कि सर मैंने NCERT नहीं उठाए तो मैंने एग्जाम क्लियर कर लिया, मैं चैनल बंद कर दूंगा, आप निकाल ही नहीं सकते। This is the reality of it, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे वो सारी सेम चीज़ें लिखी हैं जो मैंने आपको इस पैराग्राफ में शुरुआत में बताई थी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं।
अब ये खत्म हुआ हमारा motion of earth. Motion of earth से रिलेटेड सिक्स क्लास के NCERT में ही हमारे को ये सब दिया हुआ है। अब जो हमारे पास टॉपिक हमें पढ़ना है वो पढ़ना है इंटीरियर ऑफ अर्थ, कि अर्थ के इनसाइड जो है, जैसे क्रस्ट, मैंटल, कोर, बाहर से अंदर की तरफ जाने का पूरा ये फ्लो है, मैंने आपको बताया और आप ये जानते भी हैं, क्रस्ट, मैंटल और कोर, आपको पता है इसकी सीरीज कैसे होती है, ठीक है। तो यही हमें देखना है इस क्लास के अंदर। और ये स्टैंडर्ड सेवन, क्लास सेवेंथ का सेकंड चैप्टर है। ये क्या है? इनसाइड आवर अर्थ। इसमें क्या है भाई? The earth our homeland is a dynamic planet. ये आपको पता है, कोई बेसिक प्लैनेट तो नहीं है, इतने तरीके की स्पीशीज हैं, इतने तरीके के ऑर्गेनिजम्स हैं, इतना, अ, पेचीदा कॉम्प्लेक्स एटमॉस्फेयर है, एवरीथिंग। और डायनेमिक का मतलब होता है इट्स लिविंग, हर चीज़ चल रही है अपने हिसाब से, एक नेचुरल लॉ के हिसाब से everything is working. It is constantly undergoing changes inside and outside, दोनों तरफ हो रहा है बेसिकली ये। इंटीरियर ऑफ द अर्थ के बारे में देखते हैं आप। यहाँ बहुत अच्छा डायग्राम बनाया है और ये NCERT से बेहतर आपको कहीं पे मिल ही नहीं सकता। और जो डेटा यहाँ पे दिया हुआ है, हमेशा NCERT की, अ, हमेशा जो आंसर की बनेगी यूपीएससी की, वो इन स्टेटमेंट से बनेगी। कभी भी आपकी थर्ड पार्टी नोट्स में अगर वो इनर कोर और आउटर कोर में थोड़ा सा भी किलोमीटर्स का डिफरेंस कर देते हैं तो आप चले गए हो एग्जाम से बाहर। इसलिए भाई लेजिट डेटा पढ़ो ना। क्यों ऐसा डेटा पढ़ना है कि आप ये बोलो सर आंसर की में तो गलत आ गया यार, मैंने तो ये पढ़ा था, तो क्यों गलत पढ़ रहे हो भाई? जहाँ से आंसर की बन रही है वहीं देखो ना, ठीक है। अब देखते हैं क्या है। एक अनियन की तरह अर्थ जो है वो बहुत सारे कंसेंट्रिक लेयर्स, मतलब कि सर्कल से ही निकलते हुए उसी के अंदर और सारे सर्कल्स, तो वो है कंसेंट्रिक मतलब लेयर्स, मतलब जितने भी सर्कल्स बनेंगे आप ये देख रहे हैं सर्कल, इन इनका सेंटर एक ही है, इसको बोलते हैं कंसेंट्रिक। अपर मोस्ट लेयर होती है वो क्रस्ट होती है और वो सबसे थिनेस्ट होती है, और अराउंड कितना है क्रस्ट जो है आपका वो होगा 35 किलोमीटर्स के अराउंड, ठीक है। कहाँ पे? कॉन्टिनेंटल मासेस पे, जहाँ पे आपके कॉन्टिनेंट्स बने हुए हैं। लेकिन अगर ओशंस की बात आए तो, तो ये सिर्फ 5 किलोमीटर्स होते हैं जब ओशंस की बात आती है, ठीक है। मेन मिनरल जो आपको यहाँ पे मिलेगा वो क्यों मिलेगा आपको? सिलिका और एल्यूमिना। क्यों? क्योंकि सिलिका और एल्यूमिना बहुत लाइट एलिमेंट्स हैं, इसलिए ऊपर की तरफ आ गए हैं वो, सिलिका एंड एल्यूमिना, ठीक है। आप कैसे याद रख सकते हैं इसको? सियाल, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, क्या है जो मेन मिनरल हमने देख लिया है। ओशनिक क्रस्ट जो होता है उसमें मेनली सिलिका और मैग्नीशियम होता है, ठीक है। तो क्या है, मैंने ये कॉन्टिनेंट्स का बताया कि कॉन्टिनेंटल लेवल पे कौन सी कौन सी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। जो ओशनिक क्रस्ट होता है वहां पे होता है सीमा, ठीक है। तो ये किसका हो गया आपका? कॉन्टिनेंटल क्रस्ट, क्रस्ट का, ठीक है। ओशनिक क्रस्ट के अंदर क्या होता है आपका? होता है सीमा।
Silica and magnesium. It's not magnesium, it's magnesium. Just beneath the crust is the mantle which extends up to a depth of 2900 kilometers. इसीलिए क्या होगा कि जो आप ये मैंटल देख रहे हैं ये 2900 किलोमीटर्स के आसपास आपको मिलेगा, ठीक है, below the crust. Inner most layer जो होती है उसका रेडियस क्या है, 3500 किलोमीटर, और उसको बुलाते हैं कोर, ठीक है। यहां पे सबसे ज्यादा क्या होता है, knife, nickel and ferrous, the iron जिसको बोलते हैं, दैट इज आयरन। तो नाइफ इससे आपको याद रखने के लिए है। तो क्या है कोर में, नाइफ, ठीक है, कोर में क्या है, नाइफ, निकल एंड आयरन। इसी वजह से ग्रेविटेशनल पुल इसलिए भी बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि हमेशा जो सेलेस्टियल बॉडीज़ होती हैं उनके क्रस्ट में हैवी एलिमेंट्स होते हैं, और हैवी एलिमेंट्स कौन से हैं, आयरन, तो इसलिए वो बिल्कुल बीचों बीच है, वहाँ पे भरपूर मात्रा में आयरन है, इसीलिए उसकी ग्रेविटेशन पुल होती है बेसिकली। अब क्या है और डू यू नो में देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। The crust forms only 1% of the volume of the earth. अगर आप 100 लीटर, अ, मीट्रिक क्यूब जो है, अ, 100 मीटर क्यूब आप, अ, मानते हैं उसकी, अ, वॉल्यूम है अर्थ की, तो उसमें सिर्फ 1 मीट्रिक क्यूब किसका है, आपका, अ, क्रस्ट का। 84% जो होगा वो मेंटल का होगा और 15% किसका होगा, कोर का होगा, ठीक है। तो प्लीज इसको याद रखिएगा। हम्म, आई होप आपको समझ आ रहा होगा। रेडियस ऑफ अर्थ क्या होगा, वो 6371 किलोमीटर होगा। और अगर आपको लगता है कि हम, अ, छेद करके क्यों ना, अ, क्रस्ट से घुस के मेंटल में चले जाएं, भैया ऐसा है आप इतनी डेप्थ में जा ही नहीं सकते। द रियलिटी इज दैट आप ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 6 किलोमीटर के आसपास अंदर जा सकते हो, वो भी कभी, अ, मुश्किल से होगी, उसमें बहुत, अ, हैवी मशीन चाहिए होगी। इतनी गर्मी होती है अंदर की तरफ that the machines can not tolerate. Elements जो हैं वो ज़्यादातर, अ, अपनी सॉलिड फॉर्म में रह ही नहीं पाते, दे मेल्ट ओवर देयर। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है, इसकी वजह से हम डेप्थ में पर्सनली कोई मशीन लेकर नहीं जा सकते। फिर आता है रॉक्स एंड मिनरल्स। इसमें क्या है, अर्थ का जो क्रस्ट होता है वो बहुत अलग-अलग तरीकों के रॉक्स से बना हुआ होता है। कोई भी नेचुरल मास होगा मिनरल मैटर का that makes up the earth crust is called a rock. Mineral से मैटर से बना होना चाहिए, नेचुरल मास होना चाहिए और अर्थ की क्रस्ट में होना चाहिए, तो वो क्या है, रॉक। रॉक अलग-अलग हो सकते हैं, उनका कलर, उनका साइज और उनके टेक्सचर पे सीधा का सीधा क्वेश्चन आ सकता है, प्लीज याद रखिएगा। रॉक्स को किस पे क्लासीफाई कर सकते हैं, the nature of the rock depends on which constituents. Directly question आ सकता है, 5 चीजें दे देगा आपको, यहाँ क्या दिया हुआ है, कलर, साइज एंड टेक्सचर, ये तीन ही करके आने हैं आपको।
तीन मेजर रॉक्स हैं, igneous rocks, sedimentary rocks and metamorphic rocks. जब भी आप वोल्केनो में देखेंगे, जब वोल्केनो से मोल्टन मैग्मा निकलता है, जो मैंटल वाले पार्ट में जो पूरा वो होता है, मैंटल होता है, क्या होता है कि ये वाला जो एरिया है ना आपका, मैंटल वाला एरिया, ये लिक्विड ही फॉर्म में रहता है। तो जैसे ही कोई ऊपर फिशर्स या टूट हो, टूटन होती है क्रस्ट पे, तो वो थोड़ा सा भी जब खुलता है तो अंदर से जो मेंटल है वो अपने आप को बाहर फेंकने की कोशिश करता है। तो जैसे ही वो बाहर फेंकता है और जब वो निकल के बाहर आता है उसको बोलते हैं मोल्टन मैग्मा। जब वो ठंडा हो जाता है ज़मीन पे आने के बाद तो वो बहुत सॉलिड हो जाता है। यहाँ से जो रॉक्स निकलते हैं उसको बोलते हैं इग्नियस रॉक्स, और इनको क्या बोला जाता है? प्राइमरी रॉक्स, क्योंकि ये सबसे पहले रॉक्स हैं, इनके बाद बाकी सारे रॉक्स बनते हैं। ये भी दो तरीके से होते हैं, intrusive rocks and extrusive rocks. ठीक है, कौन से होते हैं? इंट्रूसिव एंड एक्सट्रूसिव रॉक्स। ठीक है, अब क्या है, जो कि क्रस्ट के ऊपर आने के बाद बने, जो कि क्रस्ट के ऊपर आने के बाद, जैसे when this molten lava comes on the earth's surface, on the earth, earth के सरफेस पे आ जाए और फटाफट वहां पे कूल डाउन कर जाए और सॉलिड हो जाए, तो वो जो होते हैं बने हुए रॉक्स उनको बोलते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। बहुत ही फाइन ग्रेन्ड स्ट्रक्चर होता है। एग्जाम्पल बेसाल्ट। डेक्कन प्लेटो जो है, जो आपका डेक्कन प्लेटो है नीचे विंध्य और सतपुड़ा रेंज के नीचे जो डेक्कन प्लेटो है, उसमें क्या सीन है कि वहां पे आपको बेसिकली जो रॉक्स हैं वो बेसाल्ट रॉक्स हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो मॉल्टन मैग्मा है ना, वो जमीन पे आकर नहीं ठंडी होती, वो अर्थ के अन-, क्रस्ट के अंदर अंदर की तरफ ही कहीं पे ठंडी हो जाती है। And since they cool down slowly, जमीन पे आने के बाद जो टेम्परेचर है वो ज-, अ, कम है कंपैरेटिवली, जितना आप डेप्थ में जाएंगे टेम्परेचर बढ़ता रहेगा ना अर्थ में, तो वहां पे ठंडा लेट होगा। जल्दी ठंडा कहाँ पे होगा? बाहर अर्थ के सरफेस पे आके। ठीक है, तो ये आराम से कूल डाउन करते हैं। And these solid rocks are called intrusive. अंदर की तरफ होने वाले इंट्रूसिव, इन एंड एक्सट्रूसिव मतलब एक्सटर्नल, तो ये बाहर की तरफ हो रहे हैं तो इनको बोलते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। ठीक है, अब क्योंकि ये बड़े आराम आराम से ठंडे होते हैं तो इसलिए बहुत लार्ज ग्रेन्स होते हैं। फाइन ग्रेन्स मतलब छोटे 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 ग्रेन्स, वो एक्सट्रूसिव रॉक्स में मिलते हैं, इग्नियस रॉक्स में। यहाँ पे हमें बड़े बड़े लार्ज ग्रेन्स मिलते हैं। ग्रेनाइट है इसका एक बहुत बड़ा example. Granite is an example of such a rock. Grinding stones use to prepare paste और पाउडर ऑफ स्पाइसेस एंड ग्रेन्स, वो किससे बने होते हैं? ग्राइंडिंग स्टोन्स जो होते हैं वो ग्रेनाइट से बने हुए होते हैं।
ठीक है, rocks roll down, crack and hit each other and are broken down into small fragments. बहुत सारे बड़े-बड़े पत्थर होते हैं, चट्टान गिरती हैं, टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पत्थर और छोटे-छोटे फॉर्म में हो जाते हैं। ये जो छोटे पार्टिकल्स बन जाते हैं इसको बोलते हैं सेडिमेंट्स। ये सेडिमेंट्स होते हैं, ये बहुत तरीकों से ना इधर-उधर जा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो पहाड़ी के ऊपर पत्थर हो वो कभी नीचे वैली में आएगा ही नहीं, क्या पता नदियों के सहारे आ जाए, इतना टूट जाए वो विंड से, उसका इतना इरोजन हो जाए, डिपोजिशन हो जाए कि वो धीरे-धीरे आपके आ, किसी और एरिया में चला जाए पत्थर। बहुत सारी चीज़ों की वजह से हो सकता है। ठीक है, तो ये लूज सेडिमेंट्स होते हैं, then they are compressed and harder to form layers of rocks. फिर ये जमते रहते हैं, परत बाय परत, परत बाय परत जमते रहते हैं, तो इन रॉक्स को बोला जाता है सेडिमेंट्री रॉक्स। जो प्राइमरी रॉक्स के टूटने के बाद आए हों तो ये सेकेंडरी रॉक्स भी मान सकते हो आप इन्हें। एग्जाम्पल, सैंडस्टोन जो है वो किससे बनता है? सैंड से बनता है। सैंड है, खुली पड़ी हुई है, उड़ के आ रही है, उसके बाद धीरे धीरे जब वो जमा हो रही होती है तो और थोड़ा कंप्रेस होती रहती है और फिर रॉक बन जाती है। तो वो सैंडस्टोन जो है वो एग्जाम्पल किसका है? सेडिमेंट, सेडिमेंट्री रॉक्स का। These rocks may also contain fossils of plants, animals and other microorganisms that once lived on them. तो लाइफ के बारे में अगर हमें जानना है in the history, if we want to see the evolution और the history, which rocks are we going to prefer? We are going to prefer the sedimentary rocks. यहाँ पे इन लेयर्स में आपको मिलता है, जितने लेयर्स आप नीचे जाते रहेंगे उतना ही पास्ट को आप डिवाइड करते रहेंगे। और तो ये क्या है, प्लांट्स, एनिमल्स और, और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के फॉसिल्स जो हैं, जो हमें डायनासोर्स के फॉसिल्स मिलते हैं, वो बेसिकली कहाँ सेडिमेंट्री रॉक्स में मिलते हैं। इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स, सेडिमेंट्री रॉक्स जो होते हैं वो अपने आप को चेंज कर सकते हैं मेटामॉर्फिक रॉक्स। कैसे? Under great heat and pressure. जब भी एक पत्थर के ऊपर ग्रेट हीट, खतरनाक मात्रा में हीट और प्रेशर पड़ेगा तो पत्थर की जो नेचर है वो चेंज हो जाता है। ठीक है, तो वो इग्नियस टू मेटामॉर्फिक हो सकता है और वो सेडिमेंट्री से भी सीधा वो हो सकता है मेटामॉर्फिक। ठीक है, तो इसमें कोई वो नहीं है कि कोई एक पत्थर ही दूसरे में चेंज हो सकते हैं, दोनों चेंज हो सकते हैं मेटामॉर्फिक में। जैसे example, clay changes into slate and limestone, limestone into marble. ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं उसके। ठीक है, rocks are very useful to us. आप जितने भी आसपास देखते हैं, बिल्डिंग्स हैं, मीनारें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो रॉक से ही बनी हुई हैं। ये रोड्स, हाउसेज, बिल्डिंग्स सबके लिए यूज़ होती हैं, बहुत सारे गेम्स में भी होती हैं, और आजकल तो आप ये भी देख रहे हैं पत्थरबाजी भी होती है, स्टोन पेल्टिंग होती है ना, अब तो रुक गई है जम्मू एंड कश्मीर में, बट पता ही है आपको पत्थर से कितने सारे यूज़ होते हैं। नूह रीजन में, हरियाणा में हमने सीन देखा था, हर जगह होता है, नेपाल में भी होता है, बहुत सारी जगहों पे होता है भाई। पत्थरबाजी हो गई है अब शुरू। तो पत्थर का इस्तेमाल देखिए आप, पत्थर का इस्तेमाल होना चाहिए बिल्डिंग्स इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, ये उन्हीं पत्थरों का इस्तेमाल कर रहे हैं बिल्डिंग्स तोड़ने के लिए। <laughs> मतलब दिस इज सो फनी। ये है rocks are very useful to us. तो क्योंकि आपको ये चीज़ याद रहे कि आपने कहीं से पढ़ा था और ये पूरा बैठ जाए, तो यहाँ पे बिल्डिंग्स, मैं यहाँ पे कॉमा डाल रहा हूँ, एंड पत्थरबाजी।
या स्टोन पेल्टिंग और स्टोन पेल्टिंग, ठीक है। तो प्लीज़ याद रखिएगा, कंट्री को सर्व करने जा रहे हैं, कोशिश कीजिएगा कि इंटरनल सिक्योरिटी जो है वो मेंटेन रखें अपनी। Next, you use stones in many games. हाँ, पिट्ठू वगैरह खेलते हैं हम लोग, हॉपस्कॉच खेलते हैं, ठीक है, तो वो उसमें गिट्टी खेलते हैं, तो उसमें क्या स्टोन्स यूज़ करते हैं, एग्जाम्पल दिए नॉर्मली, ठीक है। अब ये भी आपको पता है सारी चीज़ें। Okay, you will be surprise to know that one type of rock changes to another type under certain conditions in a cyclic manner. घूम फिर के वहीं पे आता है वो। इस प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को बोलते हैं रॉक साइकिल। हमने देखा कि मॉल्टन मैग्मा ठंडा हो जाता है, फिर वो सॉलिडिफाई होता है तो इग्नियस रॉक बनता है, ठीक है, मैग्मा इग्नियस रॉक, ठीक है। उसके बाद ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स में होते हैं जो सेडिमेंट्स बन जाते हैं, तो क्या बन गया, सेडिमेंट्री रॉक। सेडिमेंट्री रॉक से भी वापस टूट के वो क्या बन सकता है, सेडिमेंट्स, तो उसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। उसके बाद जब इन दोनों रॉक्स को, इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स को आप थोड़ी सी हीट दोगे, ठीक है, हीट एंड प्रेशर में वो क्या बन जाएगा, मेटामॉर्फिक रॉक्स, ठीक है। उसके बाद जो मेटामॉर्फिक रॉक्स बन गए हैं वो भी और ज़्यादा हीट और प्रेशर में मेल्ट डाउन कर सकते हैं और फिर मोल्टन मैग्मा में ही, अ, तब्दील हो सकते हैं। This molten magma again can cool down and solidify into igneous rocks. So rock cycle है, नेचर का आपको पता ही है, जो चीज़ें बनी हैं वो कभी गायब नहीं होंगी, वही घूम फिर के आगे और, अ, फॉर्म में चेंज हो जाती है। अब rocks are made up of different minerals. Minerals भ-, भरी मा-, भारी मात्रा में होते हैं। मेजरली रॉक के अंदर, अ, ज़्यादातर डस्ट तो कम ही होती है, मिनरल्स सबसे ज़्यादा होते हैं। नेचुरली अकरिंग सब्सटेंसेस होते हैं जिसका एक सर्टेन फिजिकल प्रॉपर्टी होती है, एक डेफिनेट, अ, केमिकल कॉम्पोजिशन होती है, ठीक है। मिनरल्स जो हैं बड़े इंपॉर्टेंट हैं ह्यूमन काइंड के लिए, some are even used as fuels, जैसे कोल, नेचुरल गैस, पेट्रोलियम, ये सारे फ्यूल्स की तरह यूज भी होते हैं। They are also use in industries, जैसे गोल्ड हो गया आपका, यूरेनियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, uh, it's not aluminium it's aluminium, ठीक है, एंड आयरन। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, मेडिसिन में भी यूज़ होती हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मिनरल्स जो हैं वो बहुत जगह पे यूज़ होते हैं। इतना ही हमें मिनरल्स के लिए यहाँ पे बताया हुआ है, हमें इतना ही पढ़ना है। अब पूरा हमने चैप्टर पढ़ा, कितने बेसिक्स हमने क्लियर किए, कितना वक्त लगा, पंद्रह मिनट। क्या, क्या मुश्किल था बताइए, जो हमें पढ़ाना पड़ रहा है आप लोगों को इंटरनेट पे आके, यूट्यूब पर आकर। सोच के देखिए ना, ये जो काम आप खुद कर सकते थे वो यहाँ पे यूट्यूब पे आके मुझे बैठ के आपको पढ़ाना पड़ रहा है। What's the point of it? क्योंकि बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं। मेरे पास जितने स्टूडेंट्स आते हैं दे ऑलवेज कंप्लेन कि सर हमने, अ, किसी, I will not take the name, कि सर हमने फाइव थाउजेंड रुपीज़ में नोट्स खरीदे हैं। मतलब institutes are providing five thousand rupees worth of notes only, not the videos. भाई पाँच हज़ार के नोट्स मिल रहे हैं सिर्फ साल के।
प्रॉब्लम सबसे बड़ा पता है क्या है एजुकेशन इंडस्ट्री का? You will be provided notes, ठीक है, ये मैंने मान लिया, सबके पास नोट्स हैं, you will be provided with notes, ठीक है, but they don't tell you. अब ये प्लीज इस पे ध्यान दीजिएगा, ये बहुत बड़ा इशू है, how to handle it और how to handle them. अरे भाई नोट्स तो दे दिए, इनको पढ़ना कैसे है, समझना कैसे है, ये कौन बताएगा कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, रिवीजन कैसे करनी है। अरे भाई नोट्स तो दे दिए, उनको एप्लीकेशन में कैसे लेकर आना है, कैसे उनको यूज़ करके आंसर्स निकालने हैं हमें, कैसे कॉन्सेप्ट को कनेक्ट करना है, कौन बताएगा? पाँच हज़ार के नोट्स आप लोग खरीद रहे हैं, सीरियसली यार क्या हो गया स्टूडेंट्स को भाई। ये वीडियोस मैं फ्री में लेके आ रहा हूँ, ये फ्री में ही बननी चाहिए, वीडियोस तो फ्री में ही होनी चाहिए भाई। कंटेंट राइटर को पैसे देने पड़ते हैं कंटेंट बनाने के, वो बात अलग है, उसके लिए कंटेंट के लिए पैसे ले रहे हैं ठीक है, लेकिन आप नोट्स किसी को प्रोवाइड कर रहे हैं भाई, उन्हें समझाइए तो सही कि उन्हें हैंडल कैसे करना है। हवाई बातें से कुछ नहीं होता है भाई, ठीक है। और मैं आपको हमेशा, मैं हमेशा ये मानने, अ, अ, लोगों में से हूँ, I do not tell students, हाँ जो मेरे बैच के अंदर हैं, Core Batch के अंदर, they know what I do, they know what I work for, और they know where I work, they know me in and out. जो मेरे पास सात हज़ार दो हज़ार लोग जुड़े हुए हैं बहुत पहले से, ठीक है, छः सात महीने से जुड़े हुए हैं, उनको पता है मैं क्या करता हूँ, मैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी कैसी है। But I do not intend to you know puke it out in front of everybody on YouTube, क्योंकि मुझे लगता है ethically and morally as a government officer you should never say this thing, say these things. And the second thing is morally I don't think कि मैं स्ट्रैंगल करूँ किसी स्टूडेंट को कि भाई मुझसे ही कोर्स लो। I don't like to strangle students, I don't like to give them a choice, ठीक है, कि, अ, मतलब एक ऐसा ज़बरदस्ती आप थोपने की कोशिश कर रहे हो उन पे कि हमसे ही लोग, क्यों? क्योंकि मैं सिलेक्टेड हूँ गवर्नमेंट ऑफिस में। अरे यार मेरे सेलेक्ट होने से आपको जॉब मिल जाएगी या मेरे पढ़ने के तरीके से आप पढ़ के जॉब निकाल लोगे? नहीं हो सकता भाई, कभी नहीं हो सकता। पढ़ाने में और पढ़ने में बहुत फर्क है, ठीक है। I can be a very, uh, good official, I can be at a very good post, but that doesn't make me a very good teacher. समझाना अलग है, ठीक है, समझिए उसको, पढ़ाना भी अलग है भाई और पढ़ना अलग है। कुछ लोग पढ़ने में अच्छे होते हैं, वो गवर्नमेंट जॉब्स निकालते हैं, कुछ लोग पढ़ाई में भी अच्छे हो सकते हैं। तो मुझसे ये पूछते हैं ना जब स्टूडेंट्स कि सर आप करते क्या हैं, मैं तब भी उन्हें नहीं बताता।
I have strictly said to my content writer, do not tell them until they are into the batch. मैं नहीं चाहता कि उनको ये बताकर ज़बरदस्ती फोर्स किया जाए कि ले लो हमारे नोट्स, ये ले लो, वो ले लो। क्यों भाई? Morally it is not correct. समझिए इस बात को। ये लोग को लगता है कि अगर आपने एग्जाम निकाल लिया तो आप अच्छा पढ़ा सकते हैं। अरे यार, कौन, कौन बना रहा है ये रूल्स? और स्टूडेंट्स कैसे अंधे की तरफ जा रहे हैं भाई? उसकी टीचिंग स्किल्स देखो, आपको समझ आ रहा है क्या? जब आप सवाल पूछते हैं उनके पास जाकर, वो आपके जवाब दे रहे हैं या आपको बाहर से हकाल दे रहे हैं कि बात ही नहीं कर रहे? करे भाई, मैंने देखा है स्टूडेंट्स को रिप्लाई ही नहीं करते। लेकिन जब से स्टूडेंट्स मेरे पास आए हैं सभी बैचेस में, IB ACIO का टीयर 1 बैच हो या CSIR का या IB ACIO का Descriptive batch हो, हर जगह they are treated as a family. जब भी प्रॉब्लम होती है उनको सॉल्व की जाती है, ठीक है। लेकिन लेजिट प्रॉब्लम हो, फालतू के सवाल नहीं यार। फालतू के सवाल के लिए भी जवाब दे दिए जाते हैं, लेकिन ज़्यादा टाइम तक इंटरटेन नहीं किया जाता उन चीज़ों को। तो इसलिए I don't like to blabber about these things. Thumbnail के अंदर पोस्ट लिख रहे हैं, ये सब लिख रहे हैं, उससे क्या है ना कि आप ज़बरदस्ती स्टूडेंट्स को फोर्स कर रहे हो आपसे पढ़ें, ऐसा नहीं होता। मैं सीधा बोलता हूँ, अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अदरवाइज चले जाइए, क्योंकि मैं आपको फोर्स नहीं करना चाहता कि आप मुझसे पढ़ो। स्टूडेंट के पास इतनी फ्रीडम होनी चाहिए, स्टूडेंट्स के पास इतनी चॉइस होनी चाहिए कि उनको जहाँ से समझ आ रहा है वो वहाँ से पढ़ें। आप उनकी इन चॉइसेस को मत छीनो, स्टूडेंट्स की चॉइसेस को मत छीनो, उनको चूज़ करने दो ना। आप एक काम करना, मेरे comment section में जाना, सभी क्लासेस के जो कोर्स की चल रही हैं, एक बार comment section पढ़ना, पूरा लाल हो रखा है। People have send hearts, full of hearts, and everybody will get the reply. No matter how silly the question is, you will get a reply. तो क्या है ना कि teaching is a responsibility, it is not a profession. I am earning enough right now, I do not want, and YouTube is not paying me anything. Whatever I get from students, I pay to my content writer. And you can ask every single student, every single fellow of yours, अगर उसने कभी बोल दिया कि मैंने इनको मैसेज किया और उनका कभी रिप्लाई नहीं आया, within 1 hour they get the reply from the content writer. This is why he gets paid so much. Okay, तो इसीलिए पैसे लिए जाते हैं, सिर्फ एक मिनिमल अमाउंट 400-500 रुपये लिए इसलिए जाता है ताकि कंटेंट राइटर की भाई सैलरी भर सकूँ मैं। Otherwise I don't need your money, sorry, I have my own money, I have enough of money with me, there is no problem, मेरी अपनी ज़रूरतें चल जाती हैं। तो प्लीज़ टीचिंग को ना इस नज़र से मत देखो कि कोई सेलेक्टेड है तो वो करेगा, और एथिकली तो it is not even correct. Job join करके छोड़ देना तो वो तो सबसे बड़ा पाप है, और फिर पढ़ाई कर, करवाना, अरे भाई क्या मतलब हुआ? जिसकी रोजी रोटी चल सकती थी वहाँ से वो पढ़, वो कर लेता ना। Why did you take one seat? क्योंकि at the end of the day सबको एक ही सीट चाहिए। आप 50 सीट तो लेके नहीं जाओगे ना एग्जाम क्लियर करके, एक ही सीट मिलेगी। At the end of the day आपको एक ही सीट चाहिए, वो किसी और ने ली, वेस्ट की और छोड़ दिया।
प्लीज़ कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं एज ए स्टूडेंट समझने ज़रूरी हैं आपको, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम शुरू करते हैं इलेवेंथ क्लास की चैप्टर बुक के अंदर फंडामेंटल्स ऑफ Geography जो है उसके चैप्टर थ्री में हमें इंटीरियर ऑफ द अर्थ के लिए चैप्टर मिलता है और हम वहीं से अभी इसको कवर करेंगे बेसिकली कि इंटीरियर ऑफ द अर्थ के बारे में और क्या बताया हुआ है हमें NCERT के अंदर। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। What do you imagine about the nature of earth? क्या इमेजिन करते हैं आप जब नेचर ऑफ अर्थ के बारे में सोचते हैं? क्या आपको लगता है कि एक सॉलिड बॉल है क्रिकेट बॉल की तरह, ठीक है, with a thick cover of rocks that is lithosphere. कभी आपने फोटोज देखी है, इमेजेस देखी हैं जब वोल्केनिक इरप्शन हो रहा होता है टेलीविजन स्क्रीन पे? क्या वो आप वो hot molten lava orange orangish colour का होता है, डस्ट स्मोक जिसमें बड़ा खतरनाक लेवल का सल्फर होता है, फायर और मैग्मा जो अब बाहर आ रहा है उस वोल्केनिक क्रेटर से। क्रेटर मतलब वो जो गड्ढा जिसके अंदर से बाहर आता है सामान। Interior of the earth can be understood only by indirect evidences. समझिए इस बात को, क्योंकि डायरेक्टली तो आप जा ही नहीं सकते सर। इनडायरेक्टली जो अंदर से चीजें बाहर आ रही हैं वही इसके अंदर के राज खोल रही हैं। As neither anyone has nor anyone can reach the interior of the earth, it is impossible. No matter how, uh, you know, uh, how, uh, technical you get, how advanced you get, you still will not be able to enter into it. This is the reality. The configuration of the surface of earth is largely a product of the processes operating in the interior of the earth. जो भी कॉन्फ़िगरेशन जिस तरीके से बना हुआ है सरफेस जो हमारे अर्थ का आज, वो काफी हद तक किस वजह से है, जो हमारा इंटीरियर है उस वजह से। एक्सोजेनिक बाहर जो हो रही हैं as well as endogenic processes जो अंदर हो रहे हैं are constantly shaping the landscape. तो दो तरीके से लैंडस्केप आपका चेंज हो रहा है। क्या है दो major factors, endogenic and exogenic. ठीक है, लाइन बाय लाइन चलेंगे। प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग अगर आप लेंगे फिजियोग्राफिक कैरेक्टर, फिजियोग्राफिक मतलब फिजिकल जो दिखता है हमें किसी रीजन का, वो remains incomplete if the effects of endogenic processes are ignored. तो एंडोजेनिक प्रोसेसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको इग्नोर करते हुए आप किसी भी चीज़ की फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक नहीं पढ़ सकते। ह्यूमन लाइफ बहुत ही लार्जली इन्फ्लुएंस्ड है इस फिजियोग्राफी से, इसीलिए इट इज़ नेसेसरी कि एक समझे इस फोर्सेस को जो इन्फ्लुएंस करती है हमारे इस लैंड को। ये समझना कि क्यों अर्थ जो है वो हिलता है, क्यों सुनामी वेव आती है, इसलिए ज़रूरी है हमारे लिए कि हम कुछ सर्टेन डिटेल्स हैं इंटीरियर जो है हमारे अर्थ के उसके बारे में जानें। प्रीवियस चैप्टर्स जो हैं उसमें हमने क्या देखा है कि अर्थ फॉर्मिंग मटेरियल्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं लेयर्स के अंदर। ये मैंने कल क्लास में पढ़ाया था ना। देखो ऐसे करते हैं टॉपिक्स को कवर, एक टॉपिक को सभी बुक्स में से देख लो ताकि एक फ्लो बनता रहे और आप भूलें ना उस टॉपिक को।
ठीक है। It is interesting to know how scientists have gathered information about these layers and what are the characteristics of each of these layers. ठीक है, और यही इस चैप्टर में हम देखेंगे। सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या है? अर्थ का रेडियस जो है वो 6370 है, वहाँ 6371 था। तो one can reach the centre of the earth, ठीक है, तो कोई नहीं भेज जा सकता वहाँ पे और सीधा सैंपल या ऑब्जर्वेशंस नहीं कर सकता। इन कंडीशंस में क्या करोगे आप कि अर्थ का इंटीरियर कैसे बताओगे? वो ऐसे बताओगे कि कैसा मटेरियल इंटीरियर में है, ठीक है, और इस कैसे टाइप का मटेरियल इतनी डेप्थ में है। हमारा जो इंटीरियर ऑफ द अर्थ की नॉलेज जो बेसिकली आती है वो बेसिकली एस्टिमेटेड नॉलेज है, असली में तो जाके किसी ने नहीं देखा। जो चीज़ें बाहर आई, जो हमने देखी, जो अर्थ के अंदर की तरफ से बाहर आई, हमने देखी, अच्छा ऐसे होता है बस, ठीक है, हमने मान लिया। Yet a part of the information is obtained through direct observations and analysis of materials. अब डायरेक्ट सोर्सेज कौन से होते हैं समझते हैं, डायरेक्टली आप कैसे चेक करते हैं इसको देखते हैं पहले। डायरेक्ट सोर्सेज में क्या-क्या होता है? Most easily available solid earth material, सबसे इजीली अवेलेबल कौन सा हो सकता है आपके हिसाब से? सरफेस पे पड़ा हुआ रॉक या जो हम माइनिंग एरिया से रॉक्स निकालते हैं वो। Gold mines in South Africa are as deep as 3 to 4 kilometres. इस डेप्थ के बाद जाने के लिए बेसिकली पर्टिकुलर मशीन्स चाहिए होती हैं, इस थोड़ा सा ही और अंदर जा पाएंगे आप, और क्योंकि बहुत हॉट होता है अंदर। माइनिंग के अलावा साइंटिस्ट जो हैं वो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स उन्होंने निकाले हैं जिसमें वो और डीप डेप्थ्स में जाते हैं ताकि एक्सप्लोर कर सकें कि क्रस्टल पोर्शंस जो हैं उनकी कंडीशंस कैसी है और डेप्थ में जाके, ठीक है। Scientist world over are working on two major projects. कौन से प्रोजेक्ट्स हैं? डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट और साथ में इंटीग्रेटेड ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं है, ठीक है। फर्स्ट कौन सा हो गया आपका? सरफेस रॉक। लिख लेते हैं। फर्स्ट क्या हो गया? सरफेस रॉक। ऐसे बनते हैं नोट्स। नेक्स्ट क्या है आपका? ऐसे पढ़ते हैं, चलते हैं, चलो। सेकंड क्या हो गया आपका? वॉल्केनिक इरप्शन। वो क्या होगा? अनदर सोर्स है जिससे आप डायरेक्ट इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। जब भी मॉल्टन मटेरियल बाहर आता है सरफेस के ऊपर तो वॉल्केनिक इरप्शन के दौरान, तो इसलिए बड़ा आसान हो जाता है उस मटेरियल से जान पाना कि क्या है आपके डेप्थ में, अर्थ में, ठीक है। लेकिन it is difficult to ascertain the depth, depth of the source of such magma. इससे ये नहीं पता लगा सकते कि कितनी डेप्थ से वो आ रहा है, सिर्फ इतना ही बता सकते हैं बेसिकली आप कि, आ, क्या है अंदर, मटेरियल्स कौन से कौन से हैं, आप डेप्थ नहीं बता सकते। इनडायरेक्ट सोर्सेज में होते हैं जैसे आप, आ, दूसरे तरीकों से करते हैं, जैसे we know through the mining activity that temperature and pressure increase with the increasing distance from the surface. हमें पता है कि जैसे ही आप अंदर की तरफ और जाएंगे तो टेम्परेचर और प्रेशर जो है वो बढ़ता जाएगा। ये भी जानना ज़रूरी है कि जो डेंसिटी होगी मटेरियल्स की, क्योंकि वो भारी थे इसलिए वो अंदर की तरफ हैं, तो जितना आप डेप्थ में जाएंगे उतना ही ज़्यादा डेंसिटी बढ़ेगी।
तो पॉसिबल है ये जानना कि rate of change in characteristics का क्या होगा। जैसे ये जानना कि टोटल थिकनेस जो है अर्थ की, scientist have estimated the values of temperature, pressure और density of materials different depths पे क्या होनी चाहिए, थिकनेस के हिसाब से हमने देखा। डिटेल्स जो होती है in characteristics with reference to each layer of the interior are discussed later in the chapter, ये हम लोग पढ़ेंगे बाद में, ठीक है। दूसरा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या हो गया भाई, are the meteors that at times reach the earth. बहुत बार मीटियोर्स जो होते हैं वो अर्थ के सरफेस पे आके गिरते हैं और उससे हमें पता चल, चलता है। जानना ज़रूरी है कि जो मटेरियल निकलता है, ठीक है, एनालिसिस के लिए मीटियोर्स से, वो इंटीरियर ऑफ द अर्थ के लिए से नहीं है। ये हम समझ सकते हैं कि जो बाहर से चीज़ आ रही है वो इंटीरियर से नहीं, हमारे अर्थ का इंटीरियर नहीं है, वो वो बाहर से कहीं से आके हमें मिला है। लेकिन जो मटेरियल और स्ट्रक्चर जो मीटियोर का होता है ना, ये देखा गया है कि वो इन, इन जो अर्थ है हमारे उससे बड़ा सिमिलर है। दे आर सॉलिड बॉडीज, दोनों सॉलिड बॉडीज हैं, developed out of material same as और सिमिलर टू आवर प्लैनेट. तो बेसिकली क्या है कि हमारे प्लैनेट से ही सिमिलर मिलता जुलता जो है इसका कॉन्स्टिट्यूएंट है। Hence this become yet another source of information about the interior of the earth. ठीक है, तो पहले हमें कौन सा पता चला, टेम्परेचर और प्रेशर के हिसाब से, डेंसिटी ऑफ मटेरियल के हिसाब से, मीटियोर्स के हिसाब से। अदर इनडायरेक्ट सोर्स कौन सा है, include gravitation, magnetic field and seismic activity. Gravitation force which is G आपसे दिखाया गया है, small g which is gravitation constant, is not the same at different latitudes on the surface. Different मतलब नॉर्थ uh, की तरफ जाएंगे, साउथ की तरफ जाएंगे तो ज़रूरी नहीं है कि अर्थ के सभी लेवल के ऊपर ग्रेविटेशन फोर्स इक्वल हो। पोल्स पे सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि वो बल्ज, मतलब बेसिकली बल्ज ऐसा होता है ना, आपने देखा है अर्थ का बल्ज, अर्थ का बल्ज थोड़ा ऐसा है। तो अगर मान के चलिए ये आपका सेंटर है अर्थ का, तो सब ये वाला ज़्यादा पास होगा आपके पास या ये वाला ज़्यादा पास होगा, ये वाला ना। तो इसीलिए यहाँ पे ग्रेविटेशन हायर होती है क्योंकि ये जो टाई एरिया है ये पास है सेंटर ऑफ अर्थ के, इस वाले के मुकाबले। तो इसलिए पोल्स के ऊपर क्या होता है, ज़्यादा वो रहती है, ग्रेविटेशन फोर्स रहती है। ठीक है, तो ये भी आ, क्या हो गया उसके बाद कि this is because of the distance from the centre, ये मैंने आपको बता दिया। The gravity values also differ according to the mass of material. Mass material के मास के हिसाब से भी ग्रेविटी जो होती है बेसिकली वो बदल जाती है वैल्यूज की। Uneven distribution of mass of material within the earth influences this value. तो अनइवनली जो डिस्ट्रीब्यूटेड है मटेरियल सारा, इधर कुछ है ज़्यादा, इधर कुछ ज़्यादा, इधर कुछ ज़्यादा है, उसके हिसाब से हमें क्या होता है कि जो अर्थ की वैल्यू, जो ग्रेविटेशन वैल्यू है वो चेंज होती है।
ठीक है, उसके बाद these readings differ from expected values, ठीक है, ये चलते हैं आगे। Such a difference is called gravity anomaly, ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, this is not important for you. तो आपको बस इतना जानना है कि और कौन सा तरीका होता है ग्रेविटी अनोमली, मतलब difference in values of gravity के हिसाब से हम लोग ग्रेविटी अनोमली से चेक करते हैं कि इनडायरेक्टली चेक करते हैं कि इंटीरियर ऑफ द अर्थ कैसा होना चाहिए, कैसा है। ठीक है, मैग्नेटिक सर्वेज भी जो होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं information about the distribution of magnetic materials, कहाँ पे, क्रस्टल पोर्शन में, and thus provide information about the distribution of materials in this part. तो हमें पता चलता है कहाँ पे ज़्यादा कौन सा मेटल है उसकी मैग्नेटिज्म के हिसाब से, तो वो भी हम कैलकुलेट करते हैं कैसे, मैग्नेटिक सर्वेज करके। सीस्मिक एक्टिविटी होती है basically is is yet another source of information, और इसको आगे हम डिटेल में देखेंगे बेसिकली अभी। ठीक है, फर्स्ट आता है हमारे पास earthquake. The study of seismic wave provides a complete picture of the layered interior. Layering के बारे में हमें बहुत अच्छे से क्या पता चलता है, किस तरीके से पता चलता है, through earthquake. One second, let me use this. Earthquake जो होता है बेसिकली इसका मतलब होता है कि अर्थ जो है आपका शेक कर रहा है, that's it's that's why it's called earthquake. Natural event है, हम नहीं कर सकते इसको, हाँ हमारी कुछ एक्टिविटीज से इंड्यूस कर सकते हैं हम इसको, बट अदरवाइज जो होता है मैसिव स्केल पे वो बेसिकली नेचुरली हो सकता है। रिलीज ऑफ एनर्जी की वजह से होती है, which generates waves that travel in all directions. ठीक है, लेकिन शेक क्यों करता है? रिलीज एनर्जी जो होती है कहाँ से होती है, जहाँ पे फॉल्ट बना हुआ होता है क्रस्ट में, एक क्रस्ट और दूसरा कट क्रस्ट की जो प्लेट है बेसिकली, मान के चलिए कि एक प्लेट जो आपकी पूरी यूनिफॉर्म होती है उसमें कोई दरार वरार नहीं है तो वो होता है प्लेट एक। लेकिन अर्थ ऐसा नहीं है, अर्थ बहुत जगहों से दरार वगैरह है, तो वो दरारों से निकलता है क्या, रिलीज होती है एनर्जी। फॉल्ट क्या होता है, एक शार्प ब्रेक होता है क्रस्टल रॉक्स में, जो मैंने अभी दरार बताई आपको। रॉक्स जो होते हैं इस दरार के आसपास वो एक दूसरे की ऑपोजिट डायरेक्शंस में चलने की कोशिश करते हैं, तो जो ओवरलाइंग रॉक स्ट्रेटा जो होता है press them, the friction locks them together. तो बेसिकली क्या है कि वो एक साथ तो रहती हैं, लेकिन बहुत बार ऐसा आता है कि एक दूसरे से भागने की, एक दूसरे के और नज़दीक आने की ये रॉक्स कोशिश करते रहते हैं, और ये जो कोशिश है इसकी वजह से सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है, रिलीज ऑफ एनर्जी इन वजह से होती है, और जो एनर्जी वेव्स होती हैं इसकी वजह से वो ट्रैवल करती हैं सभी डायरेक्शंस में। पॉइंट वहां पे where the energy is released is called the focus of the earthquake. जहां से निकल रही है एनर्जी उसको बोलते हैं earthquake. Alternatively it is also called the hypocentre.
अब ये एनर्जी जो दूसरी दिशाओं में भाग रही हैं वो सरफेस के ऊपर आती हैं। पॉइंट सरफेस के ऊपर जो फोकस के सबसे ज़्यादा पास हो उसको बोलते हैं एपिसेंटर। ये भी हम डायग्राम में देखेंगे एपिसेंटर का भी। It is the first one to experience the waves. सबसे पहले वेव्स जहां पे भी, ठीक है, नियरेस्ट इज बेटर। मैं आपको डेफिनेशन ये दूंगा कि जब भी रेंज वेव्स निकलेंगी, ठीक है, तो उसमें क्या है, जब भी वेव्स निकलेंगी तो फर्स्ट लैंड के ऊपर पहली बार जो एक्सपीरियंस करेगा उसे, सबसे नियरेस्ट पॉइंट जहां पे एक्सपीरियंस होगा इस चीज़ का, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं आपका एपिसेंटर। सीधी बात है, ठीक है। One second, okay, I think it's not happening, okay, yes it's working, one second, yes yes, okay. अब आते हैं अर्थक्वेक वेव्स के ऊपर। ये वेव्स जो आती हैं ये किस तरीके से होती हैं? सभी नेचुरल अर्थक्वेक्स जो होते हैं वो लिथोस्फेयर, लैंड वाले उसमें ही करते हैं, मतलब ऊपर वाली जो लेयर होती है उसी पे होती है, ठीक है। अब क्या है, it is sufficient to note here that the lithosphere refers to the portion of depth up to 200 kilometres from the surface of earth. अगर आप सरफेस ऑफ अर्थ से नीचे की तरफ, इंडिया की तरफ जाते हैं तो 200 किलोमीटर तक की डेप्थ हो सकती है एक लिथोस्फेयर की। सब याद रखिएगा प्लीज इसको। इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज किया जाता है जो वेव्स को रिकॉर्ड करे जो सरफेस पे आ रही है, उसको बोलते हैं सीस्मोग्राफ, ठीक है। बेसिकली जैसे आपका आईसीयू में वो मशीन होती है, मॉनिटर होता है, हार्ट बीट मॉनिटर, तो उसमें वो वेव्स ऊपर नीचे जा रही होती हैं, तो ऐसे इसको कैलकुलेट किया जाता है basically. A curve of earthquake waves recorded on the seismograph is given in figure 3.1, ये रहा ऐसा, ठीक है। अब चलते हैं। अ कर्व ऑफ अर्थक्वेक ही हमने देख लिया है। हाँ, अर्थक्वेक वेव्स जो होती हैं बेसिकली दो तरीके से होती हैं, एक होती है बॉडी वेव्स और एक होती है सरफेस वेव्स। बॉडी वेव्स जो होती हैं वो कब होती हैं, जब एनर्जी जब भी रिलीज होती है फोकस पे और फिर अलग डायरेक्शंस में जाने लगे, travelling through the body of the earth. जब वो अलग अलग डायरेक्शंस में अपने आप को खोलना और शुरू कर दे, अलग अलग वेव्स जो है अलग अलग डायरेक्शन में बहना शुरू कर दे, इसलिए इनका नाम क्या होता है, body waves. Body waves interact with the surface rocks and generate new set of waves called surface waves. तो अर्थ की बॉडी के अंदर वेव्स निकलते हुए जब सरफेस तक आती हैं, उसके बाद सरफेस को हिलाना शुरू करती हैं, उसको बोलते हैं सरफेस वेव्स। ये क्या होती है, सरफेस के साथ साथ चल रही होती हैं, वही ना, एक तरफ जब अर्थक्वेक होता है तो साइड की बहुत सारी एरियाज तक जाता है उसका इम्पैक्ट।
The velocity of wave changes as they travel through materials with different densities. Densities के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका इम्पैक्ट कितना पड़ने वाला है किसी भी अर्थक्वेक का। जितना डेंस होगा उतनी ज़्यादा वेलोसिटी होगी, उतना ज़्यादा, मतलब पानी में जाएगा इतना नहीं करेगा जितना एक ज़मीन के ऊपर करता है वो बेसिकली। तो जितना ज़्यादा डेंस होगा मटेरियल उतनी ज़्यादा वेलोसिटी होगी। उनकी direction also changes as they reflect और refract when coming across materials with different densities. तो वो रिफ्लेक्ट या रिफ्रैक्ट भी करती हैं, डायरेक्शंस भी चेंज होती है उनकी। यहाँ देखते हैं अर्थक्वेक वेव्स यहाँ पे दी हुई हैं। ये आपकी पी वेव्स, एस वेव्स थोड़ी छोटी, और उसके बाद सरफेस वेव्स देखिए कैसे आती हैं बेसिकली। अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे। बॉडी वेव्स हो गई कौन सी, ये, और ये हो गई आपकी सरफेस वेव्स। बॉडी वेव्स में दो आती हैं, first is P waves and second is S waves. इसका मतलब जो अंदर बॉडी में चल रही हैं अर्थ के, ये हम उसकी बात करना चाह रहे हैं, ठीक है। We are not talking about कि भाई जो आ, मतलब सरफेस के ऊपर वेव्स आ गई हैं उसके बारे में नहीं बात कर रहे हैं हम। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि इसका क्या होने वाला है जो बॉडी के अंदर वेव्स घूमेंगी, ठीक है। हमारा पूरा फोकस जो है वो उसी पे रहेगा। दो तरीके की हैं, P and S. P waves जो होती हैं वो फास्टर मूव करती हैं और सबसे पहली होती हैं to arrive at the surface. सबसे पहले कौन सी वेव्स पहुंचेगी सरफेस के ऊपर? पी वेव्स। इनको प्राइमरी वेव्स ही बुलाया जाता है। पी वेव्स जो होते हैं वो साउंड वेव्स की तरह होती हैं, वो वैक्यूम से ट्रैवल नहीं कर सकती, उनको एक मटेरियल चाहिए और मटेरियल कोई भी हो, बेशक गैसियस हो, लिक्विड हो एंड सॉलिड मटेरियल्स हो, वो सबसे पार कर सकती है। एस वेव्स जो होती हैं, सेकेंडरी वेव्स जिनको बुला सकते हैं आप, बेसिकली वो एक लैग के बाद आते हैं, मतलब एक वक्त के बाद आती हैं वो, ठीक है। अब एस वेव्स क्या हैं? पी वेव्स तो किसी भी मटेरियल के आसपास थ्रू कर, गो थ्रू कर सकते हैं, कोई भी मीडियम चलेगा उसको, लेकिन सेकेंडरी वेव्स सबसे ज़्यादा किसके ऊपर बेस्ड हैं? वो सिर्फ बेस्ड हैं सॉलिड मटेरियल्स के ऊपर ही, वो सॉलिड मटेरियल्स के थ्रू ही जा सकती हैं। इस कैरेक्टरिस्टिक की वजह से ये बड़ा एस वेव्स को बड़ा इंपॉर्टेंट कर देते हैं, क्योंकि इन्होंने क्या हेल्प किया है साइंटिस्ट को कि स्ट्रक्चर क्या होगा अर्थ का। मतलब मान के चलिए एक आप स्पॉट बड़ा सा ले लीजिए, ठीक है, मान लीजिए एक स्पॉट है, यहां पे आपको अलग-अलग तरीकों से एस वेव्स जो, मतलब वेव्स जो हैं, सीस्मिक वेव्स, सेकेंडरी वेव्स जो हैं, वो आपको फील हुई हैं। मान लीजिए सारे एरिया के अंदर सीस्मिक वेव्स फील हुई हैं, इस एरिया को छोड़ के, ठीक है, इस एरिया को छोड़ के, इस एरिया को छोड़ के, ऐसे बन रहा है, ठीक है, यहाँ हमें फील हो रहा है बेसिकली, ठीक है, ऐसे हो रहा है। अब साइंटिस्ट को इस बात से समझ आएगा कि जहां पे हमें ये फील हो रहा है दैट मीन्स इसके नीचे सॉलिड स्ट्रक्चर होगा, तभी तो एस वेव्स क्रॉस करके आ पाई हैं।
ठीक है। अगर यहाँ पे खाली है इसका मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सॉलिड मटेरियल नहीं था, इसलिए एस वेव्स नहीं आ पाई। तो हमें पता ये चल जाता है कि स्ट्रक्चर जो है नीचे इंटीरियर का वो कैसा होने वाला है। आई होप आपको ये, अ, जो चीज़ है वो समझ आई हो। रिफ्लेक्शन क्या करती है, वेव्स को रीबाउंड कर देती है, whereas refraction makes wave move in different directions. ठीक है, रीबाउंड मतलब वापस चली जाती हैं। वेरिएशंस जो होता है डायरेक्शन ऑफ वेव्स में are inferred with the help of their record on seismograph से हमें पता चलता है। Surface waves are the last to report on seismograph. सबसे लास्ट में जो रिपोर्ट होती है वो होती है कौन सी, सरफेस वेव्स। ये वेव्स ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं, ये सबसे ज़्यादा रॉक्स को इधर से उधर हिलाती हैं और इसीलिए स्ट्रक्चर जो है वो कोलैप्स करते हैं। किसकी वजह से करते हैं, वो करते हैं आपकी, अ, सरफेस वेव्स की वजह से। प्रोपोगेशन कैसे होता है, different type of earthquake waves travel in different different तरीके से डिफरेंट, अ, करते हैं। एज दे मूव और प्रोपोगेट दे कॉज वाइब्रेशन होती है बॉडीज के अंदर रॉक्स के, ठीक है, और जिससे वो पास कर रही होती हैं। पी वेव्स जो होती हैं वाइब्रेट कर लेती है parallel to the direction of wave. अगर इस तरफ जा रही है तो इसी तरफ जाती रहेगी बेसिकली, ठीक है। This exerts pressure on the material in the direction of the propagation. तो क्या है कि जिस बेसिकली जिस डायरेक्शन में जा रही है प्रोपोगेशन हो रही है उसी डायरेक्शन में क्या होगा, वाइब्रेशंस मूव करेंगे। क्या करेंगी मूव, वाइब्रेशंस। प्रेशर उतना ही पड़ेगा मैटर पे, उसी डायरेक्शन में पड़ेगा। इसकी वजह से क्या होता है, it creates density differences in material leading to stretching and squeezing of material. खिंचता है वापस शेप में आता है, खिंचता जब उससे गुजर रही होती है, प्रेशर पड़ रहा होता है, तो बेसिकली क्या होता है कि स्ट्रेच होता है मटीरियल और स्क्वीज होता है। Other three waves vibrate perpendicular to the direction of propagation. तो परपेंडिकुलर मतलब अगर वेव्स यूं जा रही है तो उसका प्रेशर जो होगा या वाइब्रेशन होगी वो यूं होगी। Direction of vibrations of the S waves is perpendicular to the wave direction in the vertical plane. ये आपको समझ आ रहा होगा। इससे क्या होता है, ट्रफ्स बनते हैं, मतलब ऐसे होता है, ठीक है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है। And crests in the material through which they pass. ऊंचाई, ट्रफ, क्रेस्ट, ये पता है ना आपको, जब आप, अ, वो वेव्स पढ़ी होंगी आपने जब, तो आपने देखा होगा ये फिजिक्स के अंदर। Surface waves are considered to be the most damaging waves. सबसे ज़्यादा डैमेजिंग कौन सी होती है, सरफेस वेव्स। अब देख लेते हैं शैडो जोन कैसे बनता है। जब भी अर्थक्वेक वेव्स रिकॉर्ड की जाती हैं सीस्मोग्राफ पे, ठीक है, located at far off locations, तो जब भी करते हैं तो बहुत दूरी पे कहीं पे वो हो रही होती है। However there exist some specific areas where the waves are not. बहुत सारी ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे आपको रिपोर्ट नहीं मिलती है कि यार यहाँ पे वेव्स आई हैं, तो इस जोन को बोलते हैं शैडो जोन, जहाँ पे जो वेव्स हैं वो नहीं पहुँच पाई है। स्टडी डिफरेंट इवेंट्स की जब हम करते हैं तो पता चलता है कि अर्थक्वेक है, for each earthquake there exist an all together different shadow zone. हर अर्थक्वेक के लिए एक डिफरेंट तरीके का शैडो जोन होगा, ठीक है। अब क्या है, figures 3.2 A and B जो है ये रहा शैडो जोन, ठीक है। अभी हम इसके बारे में पढ़ते हैं, समझ आएगा फिर।
It was observed that seismographs located at any distance within 105 degree from the epicenter recorded the arrival of both P and S waves. ठीक है, P waves, ठीक है, और S waves, ठीक है, ये आ रही हैं। तो ये वाला एरिया जो पूरा है क्या है ये, यहाँ पे दोनों फील हो रही है। ठीक है, अब चलते हैं आगे। The zone between 105 is not important, not important, not important. Uh, tectonic earthquakes, ठीक है, फिर टाइप्स ऑफ अर्थक्वेक्स पे आते हैं। This is not important for you, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा इसको। Next, types of earthquakes. The most common ones are the tectonic earthquakes, जो टेक्टोनिक प्लेट्स के मूवमेंट की वजह से होते हैं। ये किस लिए होते हैं? रॉक्स जो स्लाइड कर सकते हैं along a fault plane. Special class of, uh, tectonic earthquake sometimes recognized as volcanic earthquake. इनको वॉल्केनिक अर्थक्वेक एक special type of tectonic earthquake है जिसको बहुत बार, uh, वॉल्केनिक अर्थक्वेक के हिसाब से भी देखा जाता है। However, these are confined to the areas of active volcanoes only. जहाँ पे एक्टिव वोल्केनोज होते हैं वहाँ पर इन चीज़ों को ज़्यादा देखा जाता है। किसको? इन टाइप ऑफ अर्थक्वेक्स को। कौन से अर्थक्वेक्स? जो वोल्केनिक अर्थक्वेक होते हैं, ठीक है। In the areas of intense mining activity वहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। They are called collapse earthquakes. Ground shaking may also occur due to the explosion of chemical और न्यूक्लियर डिवाइसेस। इनको बोला जाता है एक्सप्लोजन अर्थक्वेक्स, ठीक है। उसके बाद the earthquake that occurs in the areas of large reservoirs, इसको क्या बोलते हैं? Reservoir induced earthquakes. अब देखते हैं कि मेजर कैसे करते हैं अर्थक्वेक को। अर्थक्वेक जो होते हैं they are scaled either according to the magnitude और the intensity of the shock, ठीक है। कैसे होगा? मैग्नीट्यूड और the intensity of the shock. कैसे? द मैग्नीट्यूड स्केल, जब मैग्नीट्यूड देखना हो तो कैसे देखेंगे? रिक्टर स्केल में, ठीक है। मैग्नीट्यूड का मतलब होता है कितनी ज्यादा वैल्यू पे एनर्जी आई है। It is the energy release during the quake, earthquake जो है। मैग्नीट्यूड जो है 0 टू 10 में देखा जाता है। इंटेंसिटी स्केल के कितना भारी इंटेंसिटी के साथ एक, अ, अर्थक्वेक ने हिट किया है और जिससे इंपैक्ट पड़ने वाला है बहुत ज़्यादा, उसको, अ, is named after Marsaglia, an Italian seismologist, ठीक है। तो मर्साली स्केल भी बुला सकते हैं आप इसको। इंटेंसिटी स्केल देखता है कि विजिबल डैमेज क्या होने वाला है इस इवेंट से वजह से। The range of intensity scale is from 1 to 12, ठीक है।
Now there are some effects of earthquake that have been mentioned over here. यहाँ कुछ इफेक्ट्स हैं जो बताए हुए हैं उन्होंने कि क्या क्या इफेक्ट्स हो सकते हैं जब अर्थक्वेक होता है, एक नेचुरल हैजर्ड होता है, तो उसमें क्या क्या इमीडिएट जो, अ, हैजार्डस इफेक्ट्स होते हैं अर्थक्वेक के, वो बताए हुए हैं यहाँ पे। वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। हमें क्या पढ़ना है इसमें कि, अ, जैसे जो कुछ लिस्टेड हैं वो लैंड फॉर्म्स के ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स डालते हैं, लेकिन अदर्स जो हैं इसमें छः के अलावा जो बाकी हैं ये वाले सारे जो हैं बेसिकली ये क्या करते हैं कि they, uh, if, uh, you know, uh, while others may be considered the effects causing immediate concern to life and properties of people in the region. Life और प्रॉपर्टी के ऊपर पूरा का पूरा ये लोग क्या करते हैं, ये जो पॉइंट्स हैं seventh, eighth, nine, tenth, eleventh and twelfth, ये सीधा उन लोगों को अफेक्ट करते हैं और लाइफ्स को और प्रॉपर्टी को अफेक्ट करते हैं। सुनामी का effect would occur only if the epicentre of the tremor is below the oceanic waters and the magnitude is sufficiently high. जब मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा हाई होगा, एक अच्छे खासे नंबर पे मैग्नीट्यूड होगा और एपिसेंटर जो होगा, ठीक है, वो ओशन वाटर्स के नीचे हो, तब होती है tsunami. Tsunami are waves generated by the tremors. Tremors मतलब जो, अ, वो, वो होती है, अ, हिलता है ज़मीन, and not an earthquake in itself. Though the actual cake quake actually activity last for a few second, its effects are devastating, uh, provided. बेशक अर्थक्वेक जो है वो कुछ सेकंड्स का हो, लेकिन उसके जो, अ, इफेक्ट्स होते हैं वो बहुत ही लंबे वक्त तक और बहुत ही आगे तक चलते हैं, ठीक है। और, uh, provided the magnitude of the quake is more than five, more than five on the Richter scale, वहीं से क्या है प्रॉब्लम्स बहुत सारी हो सकती हैं। अब देखते हैं frequency of earthquake occurrences. The earthquake is a natural hazard, देखा है हमने। ट्रेमोर जो है वो बहुत जगह होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं आपके पास, ठीक है। उसके लिए आप ये आपको पढ़ने की इंपॉर्टेंस नहीं है आपके लिए बिल्कुल भी। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है अब, स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ। पहले हम पढ़ते हैं क्रस्ट के बारे में। आउटर मोस्ट सॉलिड पार्ट है, सॉलिड पार्ट, ठीक है। थिकनेस जो होता है क्रस्ट का वेरीज, uh, ओशन और कॉन्टिनेंट, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तीस किलोमीटर कहाँ पे होगा, लैंड वाले प-, पार्ट में, और फाइव किलोमीटर्स होगा ओशनिक क्रस्ट वाले पार्ट में। The continental crust is thicker in the areas of major mountain. Mountain वाले रीजन में और भी थिक होगा, वो सेवेंटी किलोमीटर तक थिक हो जाता है हिमालयन रीजन में। फिर आता है मैंटल में। Proportion of the interior beyond the portion of interior beyond the crust is called the mantle. ये हमने देखा था सेवेंथ क्लास के, अ, चैप्टर में अभी इससे पहले ही। मैंटल जो होता है extend from Moho's discontinuity, crust के बाद और मैंटल के बीच में मोहोस डिसकंटिन्यूटी, डिसकंटिन्यूटी आती है और ये ट्वेंटी नाइन हंड्रेड किलोमीटर तक चलता है अंदर। अपर पोर्शन ऑफ मैंटल को क्या बोलते हैं, एस्थीनोस्फेयर। एस्थीनोस्फेयर का मतलब वीक, ये वाली जो लेयर होती है बड़ी वीक होती है, ये चार सौ किलोमीटर की होती है। एस्थीनोस्फेयर जो अपर पार्ट ऑफ मैंटल होता है वो कितना होता है, चार सौ किलोमीटर।
ठीक है, सिंपल दिया हुआ है यहाँ पे डेटा सारा। उसके बाद जैसे यहाँ पे दिया हुआ है एस्थीनोस्फेयर मेंटल का पार्ट है ये, lithosphere crust and upper most solid mantle, सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है ये वाला, वो भी साथ में इंक्लूड होता है क्रस्ट में। जीरो टू हंड्रेड किलोमीटर जो थिकनेस जाती है, फिर मेंटल होता है ट्वेंटी नाइन किलोमीटर्स का होता है, और फिर उसके बाद जो है आपका कोर होता है। लिक्विडिश फॉर्म में होता है आपका मेंटल, बहुत बड़ा हिस्सा जो मेंटल का होता है वो होता है ऊपर। और ये क्या करता है, ऊपर की तरफ सरफेस की तरफ आता है थ्रू वॉल्केनिक इरप्शंस। एस्थीनोस्फेयर का जो मेंटल है वो आता है ऊपर वॉल्केनिक इरप्शंस की वजह से। क्रस्ट और अपर मोस्ट पार्ट जो मेंटल का होता है उसको बुलाते हैं लिथोस्फेयर। लिथोस्फेयर में ये दोनों चीज़ें काउंट होती हैं। दस से दो सौ किलोमीटर तक के बीच में लिथोस्फेयर की क्या है आपकी विड्थ हो सकती है। ये हमने थोड़ी देर पहले लिथोस्फेयर का टू हंड्रेड किलोमीटर वाला स्टैटिस्टिक्स पढ़ा था अभी। Lower mantle extend, extends beyond the asthenosphere, it is in a solid state. Upper state जो होती है मेंटल की वो लिक्विडी फॉर्म में होती है, उसके बाद जो होती है सॉलिड स्टेट स्टार्ट होती है। फिर आता है core. The earthquake wave velocities helped in understanding the existence of the core of the earth. Earthquake ने हमें uh, समझाया कि कहीं पे कोर भी है। Core mantle boundary is located at the depth of twenty nine hundred kilometre. उनतीस सौ किलोमीटर के बाद फिर कोर शुरू हो जाता है। Outer core is in liquid state, लेकिन जो इनर कोर है वो सॉलिड स्टेट के अंदर है। आउटर कोर लिक्विड स्टेट में है, इनर कोर जो है वो सॉलिड स्टेट में है। प्लीज याद रखिएगा, यहां से क्वेश्चंस आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। कोर जो होता है वो वेरी हेवी मटेरियल से होता है, ज्यादा डेंसिटी है तभी वो नीचे की तरफ है। निकल और आयरन होता है यहाँ पे। It is sometimes referred to as knife layer, which is nickel and F E मतलब iron. Volcanoes and volcanic landforms देख लेते हैं। हमने फोटोग्राफ्स या पिक्चर्स वोल्केनोज की बहुत जगह देखी है। वोल्केनो होते हैं जहाँ पे गैस, एशेज या मोल्टन रॉक मटेरियल जो होता है लावा, वो एस्केप करता है ग्राउंड की तरफ। ठीक है। A volcano is called an uh, active volcano if the materials mentioned are being released or have been released out in the recent past. कोई टाइम ड्यूरेशन नहीं दिया हुआ, रिसेंटली में हुआ हो, कहीं पे रिसेंट में हुआ हो तो उसको बोला जाता है active volcano. The layer below the solid crust is mantle, ये हमने देखा है, ठीक है। और मेंटल वाला पार्ट ही क्या होता है, ऊपर आता है। इसमें क्या है, it has a higher density than that of the crust, ठीक है, क्रस्ट से थोड़ी सी ज्यादा डेंसिटी होती है। The mantle contains a weaker zone, ये हमने देखा था, जिसको क्या बुलाते हैं, एस्थीनोस्फेयर, ये वाला area. It is from this that the molten rock materials find their way to the surface. यहां से वो चीजें ऊपर सरफेस पे आती हैं और मटेरियल जो अपर मेंटल पोर्शन में होता है उसको बुलाते हैं मैग्मा, और यही आगे आता है ऊपर वोल्केनो में।
Once it starts moving towards the crust और it reaches the surface, it is referred to as lava. जब वो सरफेस पे आ जाएगा या ऊपर तक क्रस्ट के एरिया में आना शुरू हो जाएगा उसको लावा बुलाते हैं। मटेरियल जो ग्राउंड पे पहुंचता है उसमें लावा फ्लो है, पायरोक्लास्टिक जो डेब्री है वो है, वॉल्केनिक बॉम्ब्स हैं उसमें, फटता है बहुत बार, कभी-कभी, अ, वहीं पे पड़ा रहता है तो इतनी गर्मी की वजह से फटता है वो। ऐश, डस्ट एंड गैसेस जैसे नाइट्रोजन कंपाउंड्स और बहुत ही हैवी, अ, वॉल्यूम में sulphur compounds and minor amounts of chlorine, hydrogen and argon. ये सारी चीज़ें कहाँ से आती हैं? ये आती हैं नीचे, अ, जो मैंटल है, अपर मैंटल है, वो जब ऊपर अपना वे निकालता है, मैग्मा से लावा बनता है और फिर यहाँ पे ये सारी चीज़ें होती है। प्लीज़ याद रखिएगा, सीधा पूछ लेते हैं कि मैग्मा या लावा के अंदर कौन से कौन सी चीज़ें होती हैं। Then comes the volcanoes. Volcanoes भी हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ वॉल्केनोज होते हैं। किस चीज़ पे बेस्ड हैं कि उसका नेचर क्या है, इरप्शन का किस तरीके से उसमें सामान निकलेगा, and the form developed at the surface, और क्या शेप ली हुई है उसने सरफेस के ऊपर। सबसे पहले होता है shield volcanoes. Barring the basalt flows, the shield volcanoes are the largest of all the volcanoes on the earth. ठीक है, the Hawaiian volcanoes are the most famous. ये रहा आपका शील्ड वोल्केनो, ऐसा लगता है ये। ठीक है, एग्जाम्पल्स हैं कहाँ पे, हवाईयन जो वोल्केनोज हैं। These volcanoes are mostly made up of basalt. Basalt है एक टाइप ऑफ लावा, जब ये फ्लूइड आता है तो उसके अंदर होता है। इस रीजन की वजह से दे आर नॉट स्टीप। ठीक है, सीधा खड़े खड़े नहीं होते, थोड़ा सा फैले हुए होते हैं। वो एक्सप्लोजिव भी हो सकते हैं अगर वाटर जो है वो फंस जाए वेंट में और बाहर आने का मौका ना दे, तो फिर क्या है, वो कोशिश करता है करता है और करता है, उसके बाद फट के बाहर निकलता है वो। तो यहाँ पे क्या होता है कि, अ, अ, मतलब बेसिकली फट के एक्सप्लोजिव, एक्सप्लोजिव हो सकते हैं ये, ये वाले shield volcanoes. Otherwise they are characterized by low explosivity. Otherwise क्या होता है, लो एक्सप्लोजिविटी के हिसाब से इसको देखा जाता है, इसको ज़्यादा डेंजरसली नहीं देखा जाता। The upcoming lava moves in the form of a fountain and throws out the cone at the top of the vent and develops into cinder cone. ठीक है, ये फिर क्या होते हैं उसके बाद सिंडर कोन, देख रहे हैं कैसे फ-, और फैलता जा रहा है। पहले देखो कितना कम है, उसके बाद और फैलता जा रहा है। तो बेसिकली ये सिंडर कोन्स में बन जाते हैं। फिर किसमें, सिंडर कोन्स में। शील्डर वोल-, शील्ड वोल्केनो सिंडर कोन्स में बनते हैं। फिर आते हैं कंपोजिट वोल्केनोज। इसका मतलब ये कैरेक्टराइज्ड हैं by eruption of cooler and more viscous lavas than basalt. Viscous मतलब गाढ़ा, थोड़ा ठंडा होता है और बहुत गाढ़ा होता है, बेसाल्ट से ज़्यादा गाढ़ा होता है। इसमें एक्सप्लोजिव इरप्शंस होते हैं सबसे ज़्यादा। लावा के साथ साथ large quantities of pyroclastic material और एशेज भी हैं, वो साथ में आती हैं। ये मटेरियल आसपास ही बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है वेंट के आसपास। वेंट मतलब जहाँ से खुला हुआ वो छेद है, जहाँ से निकलता है, ठीक है, और फॉर्मेशन ऑफ लेयर्स यहाँ पे बनती है। तो this makes the mount appear as, this makes, uh, the mounts appear as composite volcano. और ये ज़्यादा खड़े हुए होते हैं, स्टीप होते हैं थोड़े से।
ठीक है, फिर आता है कैल्डेरा। ये सबसे ज़्यादा एक्सप्लोजिव होते हैं ऑफ द अर्थ्स वोल्केनोज। कौन से? कैल्डेरा। सबसे कम कौन से होते हैं? आपके शील्ड वोल्केनोज। उसके बाद जो वो निकलता है, उसके बाद ठंडा होने के बाद फिर वहाँ पे सिंडर कोन में बन जाता है वो। फिर आता है हमारे पास कंपोजिट वोल्केनो, जिसमें थोड़ी सी होती है बेसिकली एक्सप्लोजिविटी, इतनी नहीं होती है मतलब, लेकिन शील्ड वोल्केनो से ज़्यादा होती है। और क्या होता है, बहुत गाढ़ा होता है ये बेसाल्ट से। कैल्डेरा में क्या होता है, मोस्ट एक्सप्लोजिव है ये। They are usually so explosive कि जब ये इरेप्ट करते हैं दे टेंड टू कोलैप्स, ये खुद पे ही टूट के गिर जाते हैं rather than building any tall structure. खुद का स्ट्रक्चर ही नहीं बना पाते, बहुत बार खुद ही टूट के एक दूसरे अपने पूरे गिर जाते हैं। ये कोलैप्स डिप्रेशंस जो बनते हैं इसको बोला जाता है कैल्डेरास। इनके एक्सप्लोजिवनेस से इंडिकेट ये होता है कि जो मैग्मा चेंबर है, जो लावा लेके आ रहा है ऊपर, is not only huge but is also in close vicinity, बहुत पास में ही होता है बेसिकली। ठीक है, फिर आता है फ्लड बेसाल्ट प्रोविंसेस। ये कैसे होता है? ये वोल्केनोज बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत पानीदार, लिक्विडी लिक्विडी फ्लूइड होता है, ये ज़्यादा विस्कस नहीं होता है ये, ठीक है। और ये लॉन्ग डिस्टेंसेस तक जाता है, ये बहुत फैलता है, ठीक है, ये दूर तक फैलता है flood basalt provinces. Some parts of the world are covered by thousands of square kilometers of thick basalt lava flow flows. ठीक है, ये इतना दूर तक चला जाता है कि बड़ा ही पतला होता है लावा इसका और काफ़ी दूर तक फैलते हुए जा सकता है। There can be a series of flows with some flows attaining thickness of more than 50 meters. हाँ, बहुत ज़्यादा लेवल पे फ्लो आता रहता है। इंडिविजुअल फ्लोज में एक्सटेंड, ये आपका इंपॉर्टेंट नहीं है। डेक्कन ट्रैप्स जो हैं इंडिया का, presently covering most of the Maharashtrian plateau, वो कहाँ से है? फ्लड बेसाल्ट प्रोविंस वोल्केनो जो हम देख रहे हैं उसके ऊपर है। Are a much larger flood basalt province. It is believed that initially the trap formations covered a much larger area. ये माना जाता है कि आज से तो ज़्यादा एरिया वो कवर करता था, लेकिन आज वो इतना एरिया नहीं बचा। लेकिन हमारे यहाँ पे कौन सा ये वाला फ्लड बेसाल्ट प्रोविंसेस जो हमने देखा है अभी, वो महाराष्ट्रन प्लेटो में या फिर डेक्कन ट्रैप्स में ये देखा जाता है। फिर होता है मिड ओशन रिज वोल्केनोज। ये ओशंस के अंदर होते हैं, ये ओशनिक एरियाज में होते हैं। देयर इज अ सिस्टम, इनका एक पूरा सिस्टम, एक पूरी चेन है सत्तर हजार किलोमीटर से भी लंबी, जो ओशन बेसिन्स में पूरा फैली हुई है ऐसे। ठीक है, ये हम जो चैप्टर्स आगे पढ़ेंगे उसमें देखेंगे, बहुत लंबे उसमें एरिया में फैली हुई है। फिर हम देखते हैं वॉल्केनिक लैंडफॉर्म्स कैसे कैसे होती हैं। जब वॉल्केनो बनता है तो उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। लावा जो वॉल्केनिक इरप्शन से बाहर आता है वो कूल डाउन हो जाता है और इग्नियस रॉक्स बन जाते हैं। या तो कूलिंग क्या है, सरफेस पे पहुंचने के बाद होगी, या while the lava is still in crustal portion. इसका मतलब कि या तो वो जो ये इस एरिया के अंदर है यहीं पे जम जाए, कूल हो जाए, या फिर जब बाहर निकल रही है तब कूल हो जाए। दो एरिया बन सकते हैं। ठीक है, ये इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव हमने देखा था।
ठीक है, डिपेंडिंग ऑन द लोकेशन, जहाँ पे लोके, लोकेशन जिस मतलब जिस एरिया में वो ठंडा हो रहा है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वॉल्केनिक रॉक्स को, ठीक है, एंड प्लूटोनिक रॉक्स को हम डिवाइड करते हैं। अगर क्रस्ट के ऊपर आके ठंडा हो जाए तो प्लूटोनिक रॉक्स, और सरफेस के ऊपर आ जाए तो उसमें, और basically I am really sorry, let me clarify this, volcanic rocks वो होंगे जो सरफेस के ऊपर कूल डाउन होंगे। तो ये वाले कौन से होंगे? वॉल्केनिक, वॉल्केनिक रॉक्स। अंदर जो रॉक्स बनेंगे उनको बुलाएँगे प्लूटोनिक रॉक्स, क्रस्ट के अंदर जो बन जाएँगे। Lava that cools within the crustal portions assumes different forms. These forms are called intrusive forms. जो अंदर ही अंदर बन जाए उनको बुलाते हैं इंट्रूसिव फॉर्म्स। जिसमें सबसे पहले ये जो है आपका, जब आप बुक में चैप्टर पढ़ रहे हैं तो इसको सामने प्लीज़ रखिएगा अपने क्लास का मैं यहाँ पे रखा हुआ है ना, ये इसको पॉज करके सामने रखिएगा और उसके बाद देखिएगा, पूरा अच्छे तरीके से समझ पाएँगे। अब देखते हैं पहला क्या है, batholiths. A large body of magmatic material that cools in the deeper depth of the crust. कहाँ पे होता है? क्रस्ट के डेप्थ में, नीचे की गहराई की तरफ होता है। लार्ज डोम्स के शेप में होता है। वो सरफेस पे तभी आते हैं जब ऊपर वाला सरफेस पानी से या किसी वजह से डिपोजिशन हो जाए और उड़ने लग जाए ऊपर वाली लेयर, ठीक है, आंधियों की वजह से धीरे धीरे करते हैं, पता है ना आपको कि उखड़ती रहती है ऊपर वाली लेयर। जब वो लेयर चली जाएगी तब वो बाहर आते हैं, अदरवाइज वो लेयर के नीचे ही रहते हैं। लार्ज एरियाज में कवर कवर कर करते हैं लोग, और बहुत बार ऐसी डेप्थ होती है कि वो सेवरल किलोमीटर्स तक जा सकती है। ये ग्रेनाइट से बनी हुई बॉडीज होती हैं and batholiths are the cooled portion of magma chambers. ठीक है, ये आपकी लाइन इंपॉर्टेंट नहीं थी, लेकिन आपको समझ आ रहा होगा ये कहाँ पे, ये रहा बैथोलिथ्स। ठीक है, ये रहा आपका बैथोलिथ्स। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आता है आपके पास laccoliths. Large dome shaped intrusive bodies. Intrusive मतलब ये भी अंदर ही बनते हैं, with a level base and connected by a pipe like conduit from below. तो ये बैथोलिथ्स देख रहे हैं आप, यहाँ से क्या जाएँगी, ऊपर जाएगा लेयर्स, और यहाँ पे और लेयर्स बीच में बन जाएँगी जिसको बुलाते हैं लैकोलिथ्स। तो ये रहा लैकोलिथ्स, ये भी इंट्रूसिव फॉर्म है, क्रस्ट के अंदर अंदर बन रहा है। ठीक है, it resembles the surface volcanic domes of composite volcano. देखा आपने ये कैसे वोल्केनो की शेप में ऐसे देख रहे हैं, ये कॉनिकल बना हुआ है, ठीक है, तो कंपोजिट वोल्केनो की शेप ले लेता है। ठीक है, only these are located at deeper depths. It can be regarded as the localized source of lava that find its way to the surface. Laccoliths से ही जो लावा होता है बेसिकली ज़्यादातर वो ऊपर सरफेस के आता है।
कर्नाटका प्लेटू जो है is spotted with the Domal hills of granite rocks. Most of these now exfoliated are examples of laccoliths और batholiths. तो आज हमें दिख रहा है ये लैकोलिथ्स या बैथोलिथ्स ही हैं बेसिकली। ऊपर का सरफेस इरोड होता गया, उड़ता गया और फिर हमें ये निकल के आ गया। तो ये बना रहता है जब ऊपर वाला सरफेस इरोड हो जाता है, ठीक है, इरोजन का मतलब लगाया ना आपको, परत गायब हो जाती है, तब ये नीचे से दिखना शुरू हो जाता है। तो कर्नाटका प्लेटो की ये बात कर रहे हैं, वो इसका एग्जाम्पल बन जाता है। फिर आता है लैपोलिथ, फैकोलिथ एंड सिल्स। जब लावा ऊपर की तरफ बढ़ता है, एक पोर्शन होता है उस लावा का may tend to move in a horizontal direction, ठीक है, ये कहाँ पे जाता है? हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जाता है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जाता है, where it finds a weak plane, जहाँ पे ये वीक एक एरिया, ऐसा एरिया देख लिया जाता है, वहाँ पे थोड़ा रेस्ट करता है डिफरेंट फॉर्म्स में। In case it develops into a saucer, saucer shape, saucer shape अगर बना ले, कनकेव, जिस कनकेव लेंस की शेप होती है, उसको बुलाते हैं लैपोलिथ, ठीक है। A wavy mass of intrusive rocks at times is found at the base of synclines और at the top of anticline is folded. अब देखो क्या है कि एग्जामिनर आपसे इनकी डेफिनेशंस नहीं पूछेगा, बस पूछेगा कि ये कौन सी लैंड फॉर्म से जो ये टर्म्स हैं ये कौन सी लैंड फॉर्म से रिलेट करती हैं। वो लिख देंगे आपको सिंक्लाइंस, लैपोलिथ, लैकोलिथ बोल देंगे कौन सी लैंड फॉर्म से है, वॉल्केनिक लैंड फॉर्म्स है, ग्लेशियर लैंड फॉर्म्स है, कौन सी लैंड फॉर्म्स है। तो क्या आंसर होगा? वॉल्केनिक लैंड फॉर्म्स, ठीक है। सिंक्लाइंस एंड डिक्लाइंस ये वॉल्केनिक लैंड फॉर्म्स में है, ठीक है। और साथ में क्या आंसर होता है? फैकोलिथ्स। आपको डिटेल में समझने की जरूरत नहीं है, इसको बस नाम याद रखेंगे, ये, आ, उसमें वॉल्केनिक लैंड फॉर्म्स में मिलती हैं। The near horizontal bodies of intrusive igneous rocks are called sill और sheet, depending on thickness of the material. यहाँ पे आपको ये सारी जो हैं इसमें यहाँ पे आपको समझा रखी है और बता रखी है सारी, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल देख रहे हैं आप, सिल ये बनी हुई, ठीक है। आई होप आपको समझ आ रहा हो यहाँ से। <clears throat> उसके बाद the thinner ones are called sheets, और जो थिकर वंस होती हैं uh, वो उनको बुलाते हैं सिल्स। मैंने आपको दिखाया था आपको। डाइक्स क्या होती हैं? जब लैंड में जो ऊपर क्रैक्स और फिशर्स, जो दरारें बनी होती हैं, जब लावा वहाँ से ऊपर आता है तो वो डेवलप होता है लैंड के ऊपर। It solidifies almost perpendicular to the land. तो ये ठंडा कैसे होता है? लैंड के परपेंडिकुलर ठंडा होता है ऐसे, ठीक है। It gets cooled in the same position to develop wall like structure बना लेता है डाइक्स, ठीक है। ये आपको दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे डाइक्स बनाया हुआ है इन लोगों ने, ये रहा, there is dikes, one second let me show you, ये रहा डाइक्स, ठीक है। कैसे परपेंडिकुलर ये लैंड है, ऐसे परपेंडिकुलर बना हुआ है बेसिकली, ठीक है। ये डाइक्स हो जाते हैं। उसका स्ट्रक्चर्स आर कॉल्ड डाइक्स, ये मैंने बताया आपको, wall like structures. These are most commonly found intrusive forms in western Maharashtra area. These are considered the feeders for the eruptions that led to the development of Deccan traps.
ठीक है, तो ये था आपका interior of the earth chapter और मोशन ऑफ द अर्थ। ये दोनों टॉपिक्स हमने यहाँ पे कवर किया। अब हम नेक्स्ट क्लास में और वो टॉपिक्स कवर करेंगे सिक्स टू ट्वेल्थ NCERT से जो भी पढ़ेंगे। ठीक है, ये आपका इंटीरियर ऑफ द अर्थ। अब क्या है, अब आप और आगे बढ़ेंगे, अभी स्ट्रक्चर और इंटीरियर ऑफ द अर्थ आपका यहाँ पे खत्म हो जाता है। ठीक है, अब हम आगे पढ़ेंगे, जैसे जैसे क्लासेस जाती रहेंगी वैसे हम देखते रहेंगे। ठीक है, सो जिस जो भी नए हैं यहाँ पे please like subscribe and share this video जितनी हो सके प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ कीजिए। अगर आपको मेजर अपडेट्स चाहिए कि रोज़ कितने बजे अपडेट्स क्लासेस आएंगी और जो भी मैं फ्री pdfs प्रोवाइड करता हूँ, ये हमारा चैनल है जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं, टारगेट IB एग्जाम्स, यहाँ पे जाके आप आराम से देख सकते हैं। ठीक है, और अगर आपको pdfs के लिए कंसल्ट करना है मुझसे तो at the rate Mind Maps by Aakash, ये भी मेरा टेलीग्राम का चैनल है, ये मेरा पर्सनल है, यहाँ पे आके आप मुझसे बात कर सकते हैं और इसका भी मैं जो लिंक होगा वो डिस्क्रिप्शन, अ, में लिख दूंगा, वहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं और टारगेट IB एग्जाम्स कर लीजिएगा। यहाँ से आपको कांस्टेंट अपडेट मिलते हैं सभी कोर्सेज के जो हम चलाते हैं। ठीक है, करंट अफेयर्स की बुकलेट्स हो जाती हैं, pdfs, साथ में द हिंदू वोकेबलरी होती हैं जो न्यूज़पेपर की वोकेबलरी, ताकि आपका NDA एग्जाम में और CDS एग्जाम में थोड़ी हेल्प हो। तो बेसिकली क्या है कि यहाँ पे सारी चीज़ें आती हैं, कांस्टेंट अपडेट्स आते हैं, तो आप इसको चैनल को ना ज्वाइन कर लीजिए, आपको अपडेट्स मिलेंगे और आप ही क्या है कि अपनी पढ़ाई में थोड़े से अपडेटेड रहेंगे। So thank you so much for watching, I will see you in the next class. अपना ख्याल रखिए और अब आप देख रहे हैं तो प्लीज़ आराम से इसको पढ़िए, समझिए और मैक्सिमम, अ, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लीजिए उससे, लेक्चर से। Thank you so much for watching, I will see you soon.